हेलो फ्यूचर डॉक्टर्स, तो कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका CLC ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे, जहां मैं रविकांत शर्मा टीम फिजिक्स आपके लिए लेकर आया हूं माइनर फाइव PHYSICS SOLUTION। आज हम जो टॉपिक अपने पास है centre of mass, collision, rotational motion, इसके डिस्कशन करेंगे तो क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस को। चलिए बात करते हैं बेटा फर्स्ट क्वेश्चन की। आपके पास फर्स्ट क्वेश्चन दे रखा है the centre of mass of a triangle shown in figure. आपके पास एक ट्रायंगल दे रखा है जिसका हमें सेंटर ऑफ मास बताना है। तो ये फिगर देखते ही आपको समझ में आ गया, क्योंकि हम जब NEET में स्पेशली देखते हैं तो हम कुछ फिगर्स को अपन ध्यान रखते हैं कि इनका सेंटर ऑफ मास कितना होता है। तो यहाँ पे बात आई ट्राइंगल की, तो आपको पता है ट्राइंगल के लिए सेंटर ऑफ मास कहाँ पे होता है, एच बाई थ्री पे मान के चलते हैं। अगर यहाँ पे एक्स और वाई दोनों कोऑर्डिनेट्स की बात कर रहे हैं तो अपन दोनों के लिए इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर हमें इसके लिए देखना है तो हमने देखा कि ये अपने पास में ट्राइंगल है, ये ट्राइंगल है, इसके लिए अपने को सेंटर ऑफ मास बताना है। तो सेंटर ऑफ मास की पोजीशन मान के चलिए कहाँ, यहाँ होगी। तो इस सेंटर ऑफ मास के लिए अगर अपन बात करें तो ये सेंटर ऑफ मास की जो पोजीशन होगी, ये अगर एक्स अक्ष पे देखें तो ये डिस्टेंस अपने को कितनी दे रखी है, देखिए ध्यान से, ये डिस्टेंस अपने को दे रखी है बी और इसकी हाइट कितनी है बेटा, एच। तो यहाँ पे दोनों कितने हो जाएंगे, one by three, one by three हो जाएंगे। तो दोनों की अगर अपन वैल्यू देखते हैं तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये वैल्यू अपने पास में कितनी हो जाएगी, बी बाई थ्री हो जाएगी, और ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, एच बाई थ्री हो जाएगी। तो इसका सेंटर ऑफ मास कहां पे एग्जिस्ट करेगा, बी बाई थ्री पे और एच बाई थ्री पे एग्जिस्ट करेगा। इसका सेंटर ऑफ मास की पोजीशन क्या होगी, अगर ट्राइंगल की बात करें तो H by three, B by three और एच बाई थ्री होगी। तो अगर इस क्वेश्चन में अगर अपन बात करें, अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा, ये अपने बात करें थर्ड ऑप्शन एक्स बराबर बी बाई थ्री, वाई बराबर एच बाई थ्री, तो अपने पास में थर्ड ऑप्शन इसका क्या होगा, करेक्ट होगा। तो I hope ये बात आपको समझ में आ गई होगी, क्योंकि हमें यहाँ पे बेटा अगर अपन इंटीग्रेशन मेथड से इसको सोल्व कर सकते हैं बट वो हमारे लिए बहुत लेंदी प्रोसेस हो जाएगा, तो इसलिए अपन इसके कुछ फिक्स शेप और साइज होती है जिनके सेंटर ऑफ मास को अपन ध्यान रखते हैं और आप इजीली कैलकुलेट करके बता सकते हैं कि इसका कितना होगा। चलिए बात करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो हमारे पास में सेकंड क्वेश्चन है। सेकंड क्वेश्चन हमें दे रखा है figure shows a rectangular plate of length L. एक एल लेंथ की कोई रेक्टेंगुलर प्लेट आपके पास में गिवन है। इसके लिए दे रखा है बेटा half of which is made of material of density D one. इसका आधा भाग डी वन डेंसिटी से बनाया गया और इसका आधा भाग किससे बनाया गया बेटा, डी टू डेंसिटी से बनाया गया है। अब आगे बोल रहा है यहाँ पे the distance of centre of mass from the origin, origin से सेंटर ऑफ मास की डिस्टेंस क्या होगी ये हमें फाइंड करना है। चलिए देखते हैं, सेंटर ऑफ मास का क्वेश्चन है, सोल्व करते हैं इसको, क्या इसका आंसर आता है। तो यहाँ पे हमने देखा कि ये अपने पास में एक रेक्टेंगुलर प्लेट है बेटा, जहां पे ये इसका ओरिजिन है। अब इसको दो अलग-अलग मटेरियल से हमने बना रखा है। यहाँ पे हमने बात करी ये दो अलग-अलग मटेरियल से बना रखा है। एक मटेरियल यहाँ पे ये हो गया अपने पास में रो वन और ये दूसरा मटेरियल हो गया रो टू। पूरी लेंथ हमारे पास में जो गिवन है कितनी है, एल गिवन है, तो इसका ये आधा पार्ट हो जाएगा कितना, एल बाई टू, और नेक्स्ट पार्ट कितना हो जाएगा, एल बाई टू। अगर इसके बात की जाए तो इसका सेंटर ऑफ मास कहीं यहाँ पे होगा, और इसका सेंटर ऑफ मास कहीं यहाँ पे होगा, तो अपन सेंटर ऑफ मास का फॉर्मूला लगा के इजीली कैलकुलेट करके बता सकते हैं कि इस पूरे सिस्टम का जो सेंटर ऑफ मास कहाँ पे कितनी डिस्टेंस पे है। चलिए चेक करते हैं सेंटर ऑफ मास की डिस्टेंस। तो अपन बात करें एक्ससीएम की तो वो कितना हो जाएगा, यहाँ पे बेटा देखो डेंसिटी, यहाँ पे बाकी सारी इसका एरिया अगर अपन ने देखें तो ये सेम है, दोनों का एरिया, एरिया सेम है तो सीधा डेंसिटी की, क्योंकि मास है, मास की टर्म में होता है तो हम लिखते हैं क्या, M one X one plus M two X two upon में ये कितना हो जाएगा अपने पास में M one plus M two हो जाएगा अगर मास की टर्म में है तो। और अगर अपने पास में एरिया की टर्म है तो एरिया में लिख सकते हैं ए वन एक्स वन प्लस कितना हो जाएगा ए टू एक्स टू अपॉन में A one plus A two हो जाएगा। तो यहाँ पे इसको सिंपली सोल्व करके अगर अपन देखते हैं यहाँ पे डेंसिटी दे रखी है तो मास की जगह अपन क्या लिख सकते हैं डेंसिटी इंटू इसका वॉल्यूम की बात करें। अब रोड देखो यहाँ पे देखिए ध्यान से, हम बात करें डेंसिटी की और ये रेक्टेंगुलर प्लेट है तो यहाँ पे इसका फॉर्मूला अगर हमें लिखना है तो अपन सीधा वॉल्यूम दोनों के लिए सेम मान ले, क्योंकि दोनों हाफ हाफ ये बना रखी है तो वॉल्यूम सेम है तो सीधा डेंसिटी की टर्म में यूज कर सकते हैं। तो डेंसिटी की टर्म में अगर यूज करते हैं तो इसका क्या हो जाएगा, अपन एक्ससीएम की बात करें तो ये एक्ससीएम कितना हो जाएगा अपने पास में, ये वैल्यू हो जाएगी अपने पास में रो वन इंटू ये डिस्टेंस कितने पर है, देखो एक्स वन यहाँ पे मैंने सीधा वॉल्यूम मैंने बोल दिया दोनों का सेम है बेटा, तो इसीलिए वॉल्यूम दोनों में आएगा और नीचे भी आएगा तो वो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो सीधा ही अपन डेंसिटी लिख के यूज कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा रो वन इंटू इसकी डिस्टेंस अगर देखी जाए तो इसकी डिस्टेंस कितनी होगी, ये होगी, अगर ये हाफ है तो हाफ का भी हाफ हो गया तो ये हो गया एल बाई फोर हो गया। तो रो वन कितनी डिस्टेंस पे हो गया, एल बाई फोर पे हो गया। प्लस रो टू की बात करें तो देखो वो कहां पे है, ये डिस्टेंस तो कितनी होगी अपने पास में एल बाई फोर होगी, है ना, और ये डिस्टेंस कितनी होगी एल बाई टू होगी। तो ये पूरा देखें अपन अगर इसकी बात करें नॉर्मल तो ये हो जाएगा अपने पास में रो टू, ये कितनी डिस्टेंस हो जाएगी L by two plus L by four. I hope ये बात आपको अच्छे से बेटा समझ में आ गई होगी, क्योंकि यहाँ पे ये कितने पर है एल बाई फोर पर है और ये कितने पर है एल बाई टू तो ये है ही, प्लस आगे कितना इसका हाफ और है तो वो हो गया एल बाई फोर। अगर अपन इस डाटा को सोल्व कर लेते हैं तो हमें इसका आंसर मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं और इसको सोल्व करते हैं तो इसका आंसर कौन सा आ जाएगा। यहाँ पे देखिए बेटा सोल्व कर लीजिए सिंपल, यहाँ पे वैल्यू रखनी है, कैलकुलेट करके आंसर बताना है कितना आंसर होगा। देखिए ये हो जाएगा अपने पास में रो वन एल तो कॉमन आके कैंसिल आउट हो जाएगा, रो वन बाई फोर, ये कितना हो जाएगा L by two plus L by four को सोल्व करते हैं तो कितना हो जाएगा थ्री एल बाई फोर। तो ये हो जाएगा अपने पास में rho two into three by four, L मैंने कॉमन लेके कैंसिल आउट कर दिया और ये वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरे पास में rho one plus rho two आ जाएगी। अब यहाँ पे इसको कैलकुलेट कर लीजिए, आंसर निकाल लीजिए, आपका आंसर यहाँ पे मिल जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा बेटा, अगर इसको सोल्व करते हैं आंसर निकालते हैं तो ये आंसर कितना हो जाएगा rho one plus थ्री रो टू अपॉन में फोर, ये कितना हो जाएगा rho one plus rho two. I hope ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो अगर अपन क्वेश्चन को देखें तो हमें ये कौन सा ऑप्शन सही लग रहा है? अगर हम यहाँ पे बात करें तो D1, यहाँ पे रो डेंसिटी को D लिख रखा है, तो ये हो जाएगा D1 plus three D two plus four, ये कितना हो जाएगा D1 plus D two हो जाएगा। और ये लेंथ की टर्म में दे रखा है, तो हमें यहाँ से पूछा है the distance of centre of mass from origin, origin से कितनी डिस्टेंस पे होगा, तो ओरिजिन पे इसकी इतनी डिस्टेंस पे होगा। तो इसका कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा बेटा अपने पास में? सेकंड ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, D1 plus three D two, यानी यहाँ पे चेक कर लीजिए अपने पास में four D one plus D two है। I hope ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। कितनी इसकी पोजीशन पूछी है सेंटर ऑफ मास की, ये हमने सेंटर ऑफ मास निकाल लिया एल की रिस्पेक्ट में कि लेंथ पूरी अगर इसकी एल है तो एल से कहां पर होगा, एल से ये इतनी डिस्टेंस पर होगा, तो ये हमने चेक कर लिया। चलिए बेटा बात करते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, अब आगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड की। हमारे पास में जो क्वेश्चन नंबर थर्ड गिवन है, a body of mass one KG initially at rest explode break into three fragment of mass ratio. जो एक अपने पास में कोई मास एम था बेटा, वो कितने में हो गया, थ्री रेशियोज में डिवाइड हो गया, one ratio one ratio three में डिवाइड हो गया। आगे जो कह रहा है कि the two piece of equal mass fly off perpendicular, दो जिनका मास सेम है वो परपेंडिकुलर जाते हैं। तो हमें यहां पे बताना है कि the speed of heavier fragment is, जो अपने पास में भारी है उसकी स्पीड कितनी होगी। तो ये हमें देखने से ही समझ में आ रहा है कि यहाँ किस पे, लीनियर मोमेंटम पे Best है क्वेश्चन है। हम यहाँ पे क्या लगा सकते हैं, संवेग संरक्षण कर सकते हैं, संवेग संरक्षण करके इस क्वेश्चन को आसानी से सोल्व कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं बेटा इस क्वेश्चन को और सोल्व करते हैं। यहाँ पे हमें मास का जो रेशियो दे रखा है वो कितना दे रखा है, एम वन, एम टू और एम थ्री, ये तीनों का अगर रेशियो की बात की जाए तो वो कितना अपने पास में वन रेशियो वन रेशियो और कितना हो गया, थ्री हो गया। यानी मैं अगर एम वन की बात करूं तो मैं इसको लिख दूं मान लो एक्स, एम टू की बात करूं तो मैं इसको एक्स लिख सकता हूं, और एम थ्री की बात करूं तो मैं इसको कितना लिख सकता हूं, थ्री एक्स लिख सकता हूं। यहाँ पे बोल रहा है दो सेम मास है वो कहां जा रहे हैं बेटा, सेम मास एक दूसरे के परपेंडिकुलर मूव कर रहे हैं। तो एक अगर इधर जा रहा है इसका मोमेंटम P1 है और इसका मोमेंटम ये भी सेम मास है, तो इसका मोमेंटम जितना होगा उतना ही मोमेंटम इसका होगा। तो ये अपने पास कंडीशन है, ये तो दो मास की है। अब एक बार क्वेश्चन को वापस देख लीजिए एक बार, तो यहाँ पे ये बोल रहा है कि ये वन कोमा वन कोमा थ्री में टूट जाते हैं, तो समान द्रव्यमान के दो टुकड़े एक दूसरे के लंबवत। इनकी वेलोसिटी की अगर बात करें तो बेटा वेलोसिटी हमारे पास में कितनी दे रखी है, 18। ये अगले ने बोल रखा है कि 18 मीटर पर सेकंड से गति, इनकी वेलोसिटी हमारे पास में 18 मीटर पर सेकंड है। अब पूछा है कि भारी टुकड़े की चाल कितनी होगी, ये हमें बताना है, भारी टुकड़ा कहां जाएगा। चलिए देखते हैं अब इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं।
तो अब अगर ये मान लो यहाँ पे हुआ तो यहाँ पे संवेग क्या है, संरक्षित है, संवेग संरक्षित है तो हम बोल सकते हैं कि इन दोनों का अगर रिजल्टेंट अपन मोमेंटम देखें तो वो कहाँ पे होगा, इस डायरेक्शन में होगा, और ये दोनों 90 डिग्री पे तो ये कितना हो जाएगा, रूट टू पी के हो जाएगा। कितने पे हो जाएगा, रूट टू पी के हो जाएगा। तो इसका मतलब जो थर्ड ब्लॉक है वो अपने पास किधर जाएगा, इधर जाएगा। तो ये इसका मोमेंटम कितना हो गया, पी टू हो गया। अब अगर मैं यहाँ पे संवेग को संरक्षित कर दूं, यहाँ पे संवेग लिख दूं तो ये कितना हो जाएगा अपने पास में, ये हो जाएगा पी टू इज इक्वल किसके हो जाएगा, रूट टू पी वन के हो जाएगा। पी टू की बात करें तो मास कितना है इसका बेटा, थ्री है, हमने थ्री एक्स माना है, इंटू इसकी वेलोसिटी हमने कितनी मान ली, वी डैश मान ली। रूट पी वन की बात करें तो इसका मोमेंटम कितना है, एक्स है, और ऑलरेडी इसकी वेलोसिटी हमारे पास में कितनी दे रखी है बेटा, 18 ऑलरेडी गिवन है। कितनी वेलोसिटी है इसकी, 18 गिवन है। यहां से सोल्व कर लेते हैं तो we dash की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास में, वी डैश की वैल्यू आ जाएगी, एक्स से एक्स कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये आ जाएगा अपने पास में six root two metre per second. मतलब अगर इन दोनों ब्लॉक्स की बात की जाए तो अगर ये इसमें डिवाइड हुआ है, एक्सप्लोड हुआ है, तो यहाँ पे हमने संवेग संरक्षण का नियम लगाया, तो हमने यहाँ पे देखा इसकी वैल्यू कितनी आ गई, सिक्स रूट टू। तो मतलब ये अब यहाँ पे अगर हमने देखा माइनस में आ रही है, इसका मतलब ये जो ये दोनों का रिजल्टेंट इधर है तो इसके जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में P2 जाएगा, जिसकी वैल्यू कितनी होगी, सिक्स रूट टू होगी। तो अब अगर अपन क्वेश्चन में देखें तो इसका कौन सा है ऑप्शन, अपने पास में सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, six root two metre per second. I hope ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी कि अगर इस टाइप का क्वेश्चन आएगा तो अपन इसको कैसे सोल्व करते हैं। चलिए बेटा बात करते हैं अपन क्वेश्चन नंबर फोर की। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर जो फोर हमारे पास में गिवन है वो गिवन है यहाँ पे a body of mass three K G initially at rest is acted on by a force which vary as shown in graph. एक हमारे पास में कोई बॉडी दे रखी है जो क्या से रेस्ट से स्टार्ट हो, इनिशियली रेस्ट में थी। The momentum acquired in first four second, पहले चार सेकंड में इसका मोमेंटम कितना है ये हमें बताना है। चलिए तो ये ध्यान से देखो बेटा, ये अपने पास में फोर्स और टाइम ग्राफ हमारे पास में गिवन है। फोर्स और टाइम ग्राफ हमें दे रखा है और हमें फर्स्ट फोर सेकंड में बताना है कि इसका मोमेंटम कितना होगा, तो ये मोमेंटम बताना है। हमने पढ़ा था बेटा इंपल्स क्या होता है, अगर अपन बात करें इसी ग्राफ की तो इंपल्स की बात करें तो आई बराबर किसके होता है, आई बराबर डेल्टा पी के होता है, और वो क्या होता है, area of area of F T graph होता है। अगर अपने पास में फोर्स और टाइम का ग्राफ दे रखा होता है तो वो किसके इक्वल होता है, इंपल्स के इक्वल होता है। यहाँ क्वेश्चन में ऑलरेडी बोल रखा है कि इसका इनिशियल मोमेंटम है वो जीरो है, क्योंकि इनिशियल वेलोसिटी रेस्ट से स्टार्ट हो रहा है, हमें फाइनल देखना है। तो एक सिंपल से तरीके से अपन इसका क्या निकाल सकते हैं, एरिया निकाल सकते हैं। एरिया निकाल के जब सोल्व करेंगे तो I hope इसका आंसर हमारे पास आ जाएगा। चलिए बेटा ट्राई करते हैं और देखते हैं कि इसका आंसर कितना आता है। यहाँ पे देखें तो ये बेटा अपने को क्या दिखाई दे रहा है, ट्राइंगल दिखाई दे रहा है, और यहाँ पे देखें तो एक रेक्टेंगल दिखाई दे रहा है। अगर ट्राइंगल का एरिया की बात की जाए तो कितना हो जाएगा, हाफ बेस इंटू हाइट।
और रेक्टेंगल की बात की जाए तो कितना हो जाएगा बेटा, बेस इंटू हाइट। ये हो गया अपने पास में हाफ बेस इंटू हाइट, और ये कितना अपने पास में रेक्टेंगल का कितना हो गया, बेस इंटू हाइट हो गया। चलिए चेक करते हैं, अब इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, जो भी वैल्यू दे रखी है यहाँ पे वैल्यू से इसको सोल्व करते हैं तो देखते हैं कितना आंसर इसका आता है। तो यहाँ पे अपन ने बात करी, इसका हो गया हाफ, बेस की बात करी तो ये कितना है, 2 सेकंड के लिए बन रहा है ट्रायंगल, और फोर्स की वैल्यू कितनी है बेटा यहाँ पे 10 है, प्लस बेस की बात करें, अगर रेक्टेंगल की बात करें तो 4 और 2 का कितना हो गया, 2 हो गया, हाइट कितनी दे रखी है, 10 दे रखी है। तो जब अपन इसको सोल्व करते तो वैल्यू कितनी आई अपने पास में, 30। कितनी वैल्यू आ गई, 30। तो 30 न्यूटन सेकंड। यही क्या होगा बेटा, ये इसका इंपल्स होगा और इंपल्स ही इसके मोमेंटम के इक्वल होगा। इनिशियल मोमेंटम 0 है तो यही इसका आंसर हो जाएगा। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा अपने पास में, 30 न्यूटन सेकंड। I hope ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। चलिए बेटा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। हमारे पास में जो नेक्स्ट क्वेश्चन गिवन है, देखिए ध्यान से, अब हमें एक नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं। A particle is projected with velocity u, make an angle theta with horizontal. एक पार्टिकल को u velocity से आपने प्रोजेक्ट किया, जो हॉरिजॉन्टल के साथ में कितना एंगल बना रहा है बेटा, थीटा एंगल बना रहा है। अब आगे बोला it break in two identical part at highest point. Highest point पर जाकर ये कितने पार्ट में डिवाइड हो गया, टू पार्ट में ये डिवाइड हो गया। चलिए आगे देखते हैं, two identical part at highest point of trajectory. If one part retrace its path, पहला पार्टिकल उसी पाथ को फॉलो करता है जिससे वो गया है। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, ये लाइन यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है। If one part retrace its path the velocity of other part, तो अगला जो पार्ट होगा उसकी वेलोसिटी क्या होगी। सिंपली हम देखते हैं प्रोजेक्टाइल को थोड़ा सा समझे तो हमने देखा कि एक पार्टिकल है जिसको u velocity से आपने थीटा एंगल पे फेंक दिया, तो ये इस तरीके से जा रहा है। अब यहां पे बात करिए अपने हाईएस्ट पॉइंट पे, हाईएस्ट पॉइंट पे जब बात करते हैं तो हमने देखा कि ये क्या हो गया बेटा, यहां पे ये दो पार्ट में डिवाइड हो गया। यहां पे इसको हमने देखा एक्सप्लोड हो गया और दो पार्ट में डिवाइड हो गया। अब जो पहला पार्ट है इसके कंपोनेंट्स की बात करें तो इसका ये कंपोनेंट कितना हो गया अपने पास में, u cos theta, और ये कंपोनेंट कितना हो गया इसका, u sin theta हो गया। ठीक है, I hope ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अगर अपन यहां पे बात करें तो इसका बेटा वर्टिकल कंपोनेंट तो होगा नहीं, तो ये u sin theta तो कितना हो जाएगा इसका, जीरो हो जाएगा। ठीक है, अब इसके पास में ये कंपोनेंट होगा। अब अगले ने ये बोल रखा है हमें कि ये वापस रिट्रेस करता है, मतलब जिस पाथ से ये गया उसी पाथ को वापस फॉलो करता है। तो यहाँ पे एक्सटर्नल फोर्स नहीं है तो अपन मोमेंटम कंजर्वेशन लगा सकते हैं। अगर एक्सटर्नल फोर्स नहीं होता तो मोमेंटम क्या रहता है, कंजर्व रहता है। अगर मोमेंटम कंजर्व रहता है तो अपन मोमेंटम कंजर्वेशन से यहाँ पे लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन लगाएंगे और चेक करते हैं इसका आंसर क्या आएगा। तो चलिए देखते हैं। पहले की बात करिए बेटा, मास यहाँ पे था एम, और इसकी अपन वर्टिकल वेलोसिटी वहां पे जीरो जा रही है, तो अपन हॉरिजॉन्टली, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट्स के लिए इसमें मोमेंटम कंजर्वेशन लगा के देखते हैं। तो ये हो गया अपने पास में एम, और ये कितना हो गया अपने पास में you cos theta. ये इनिशियल मोमेंटम है, या मैं हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट के लिए बात कर रहा हूं। अब अपन ने यहां पे देखा जब ये हाईएस्ट पॉइंट पे गया तो ये एक्सप्लोड हो गया। अब ये जिस पाथ से गया, देखो रिट्रेस कर रहा है, मतलब पहले डायरेक्शन अगर मान लो आई है तो रिट्रेस कर रहा है, तो अब डायरेक्शन कितनी हो जाएगी अपने पास में, माइनस आई हो जाएगी, क्योंकि इसी पाथ को फॉलो कर रहा है। तो ये अपने पास में हो गया एम you cos theta. तो अब ये रिट्रेस कर रहा है तो ये कितना हो जाएगा अपने पास में M by two U cos theta. I hope ये बात आपको समझ में आ गई कि मैंने माइनस साइन यहाँ पे क्यों लिया है, क्योंकि ये रिट्रेस कर रहा है अपने पाथ को, जिस पाथ से जा रहा है उसी पाथ से वापस आ रहा है। तो अगर यहाँ पे अपन आई जे की टर्म में लेके देखें तो भी अपन इसको बता सकते हैं। तो लिख दीजिए बेटा, अगर ये वैल्यू आपने किस में ली है, आई में ली है, तो यहाँ पे आप माइनस नहीं लगा के यहाँ पे आप यहाँ पे लिख दीजिए माइनस आई हो गया, प्लस ये दूसरा कंपोनेंट है जिसके एम बाई टू है, वो कोई वेलोसिटी we dash से इधर जा रहा है, तो इसके लिए लगा दीजिए। तो ये कितना हो गया अपने पास में एम बाई टू, और ये हो गया अपने पास में इसकी we dash, और ये भी अपने पास में कितना हो गया आई हो गया। अब इसको सोल्व कर लीजिए, पहले सिंपल अलजेब्रिक मेथड से सोल्व करके देख लीजिए, तो डायरेक्शन का हमें पता चल जाएगा क्या इसका आंसर आएगा। अगर सिंपली अलजेब्रिक मेथड से सोल्व करें तो ये हो गया अपने पास में एम you cos theta, ये यहाँ पे किसका है माइनस का है, तो इधर आके किसका हो जाएगा बेटा प्लस का हो जाएगा, तो ये हो जाएगा M by two U cos theta is equal ये किसके हो जाएगा अपने पास में M by two V dash के हो जाएगा। अब इसको सोल्व कर लीजिए तो ये एम तो कैंसिल आउट हो गया, तो ये कितना हो गया बेटा three by two U cos theta, ये किसके इक्वल होगा अपने पास में we dash by two के होगा। तो जब अपन इसको आगे सोल्व करते हैं तो हम देखते हैं इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो ये वैल्यू आ जाएगी we dash बराबर थ्री you cos theta. तो इसका अपने पास में ये आंसर आ गया थ्री you cos theta. तो अगर अपना ऑप्शन चेक करें तो इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा, अगर बात करें तो इसका कौन सा ऑप्शन होगा, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा three U cos theta. Momentum conservation लगाना है बेटा सिंपली, यहाँ पे हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट की बात करके जब अपन इसको सोल्व करेंगे तो अपना आंसर आ जाएगा। एक सिंपल क्वेश्चन है बट NEET के हिसाब से ये बेटा बहुत अच्छा क्वेश्चन है। I hope ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए बेटा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। हमारे पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन गिवन है यहाँ पे दे रखा है there are 200 identical sliders equally placed on a frictionless track. ये बेटा यहाँ पे अपने पास में 200 ऐसे बॉक्स हैं बेटा जो रखे गए हैं, ठीक है। यहाँ पे बात करें कितने 200 बॉक्स रखे गए जो सारे पहले क्या है सारे रेस्ट में है। ये यहाँ पे पहले को थोड़ा सा धक्का दिया और we velocity से इसको आगे खिसका दिया आपने, पहले को जो पहला ब्लॉक है उसको आपने वी वेलोसिटी प्रोवाइड करवा दी।
ये क्या करता है बेटा, in a collision the slider stick together, यानी जब भी ये आ जाता है तो मान लो पहला आया दूसरे से चिपक गया, फिर दूसरा जाएगा वो तीसरे से, यानी कंटिन्यूअस ये फिर बाद में चिपकते ही जा रहे हैं। The final velocity of the set of 200 stuck slider will be, तो फाइनल वेलोसिटी क्या होगी जब सारे के सारे एक दूसरे से चिपक जाएंगे, मतलब यहाँ पे 200 है वो सारे एक दूसरे से चिपक जाएंगे, तो हमें बताना है इसकी फाइनल वेलोसिटी क्या होगी। चलिए सिंपल क्वेश्चन है बेटा, यहाँ पे चेक कर लेते हैं इसके मोमेंटम कंजर्वेशन से। तो मोमेंटम यहाँ पे कोई एक्सटर्नल फोर्स लग नहीं रहा है, तो अपन मोमेंटम कंजर्व करके इजीली बता सकते हैं कि इसका आंसर क्या आएगा। तो यहाँ पे लगाइए बेटा मोमेंटम कंजर्वेशन, देखिए मोमेंटम कंजर्वेशन से इसका आंसर क्या आ जाता है। तो पहले का मास कितना है बेटा अपने पास में m है और वो v वेलोसिटी से चल रहा है। ये क्या हो गया अपने पास में इनिशियल मोमेंटम, इसको किसके इक्वल करना है, फाइनल मोमेंटम के। तो कितने ब्लॉक आपस में चिपके, दूसरे से चिपका फिर तीसरे से चौथे से, कितने 200 है, तो ये सारे 200 आपस में चिपक जाएंगे, तो ये हो गया 200 m और नए की वेलोसिटी कितनी होगी बेटा, v डैश होगी। तो यहाँ पे v डैश की बात करें, क्योंकि ये सारे 200 मिलके, ये सारे के सारे 200 m मिलके किससे चल रहे हैं, v डैश से चल रहे हैं। तो यह जगह v डैश इज इक्वल, अपन यहाँ पे सोल्व करें तो ये कितना जाएगा, v अपॉन में 200। आई होप ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर आप ऑप्शन की बात करें तो हमें कौन सा ऑप्शन दिख रहा है, ऑप्शन अपने पास में सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। तो यहाँ पे इसमें हमने देखा कि इसका कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, सेकंड ऑप्शन करेक्ट है। सिंपल हमें यहाँ पे मोमेंटम कंजर्व करना था और इसका आंसर आ गया। चलिए बेटा बात करते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की। हमारे पास में जो नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven. Question number seven की बात करें तो ये दे रखा है बेटा अपने the position of the centre of mass of a cube uniformly density shall be. अगर यहाँ पे बात करें कोई एक समान घनत्व का कोई घन है तो उसका द्रव्यमान केंद्र कहाँ होगा? अगर हम बात करते हैं बेटा सिमेट्री की तो उसके जियोमेट्रिकल सेंटर पे प्रेजेंट होता है। अगर यहाँ पे घन है, स्फीयर, अब नॉर्मली इसकी बात कर रहे हैं जो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट है वहां पे डेंसिटी भी यूनिफॉर्मली है, कुछ भी वेरी नहीं कर रहा, तो इसमें कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? घन के ज्यामितीय केंद्र पर यह प्रेजेंट होगा, the geometrically centre of cube होगा, क्योंकि वो सिमेट्री कंडीशन है, तो सिमेट्री कंडीशन में इसके सेंटर पर प्रेजेंट होता है। तो अब बात करते हैं बेटा क्वेश्चन नंबर एट की। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर एट हमारे पास में है सेंटर ऑफ मास का। देखते हैं क्या क्वेश्चन है। क्वेश्चन थोड़ा अच्छा है, देखिए ध्यान से। Centre of mass of three particle of mass one K G, two K G and three K G lies at point three comma two comma one. तीन कोई अपने पास में ब्लॉक है अलग अलग मास के, जिनका क्या है बेटा थ्री कोमा टू कोमा वन पर यहाँ पे इनका सेंटर ऑफ मास प्रेजेंट है। आगे कह रहा है ये हमें the center of mass of another system of particle 3 kg and 2 kg lie at point minus one, three comma minus two. अब थ्री के जी और टू के जी है, जिनका सेंटर ऑफ मास कहां पे, इस पॉइंट पर गिवन है अपने पास में। Where should we put a particle of mass five KG, हम पांच केजी के पार्टिकल को कहां पे रखें, तो क्या होगा बेटा, centre of mass entire system lie at centre of mass first system. मतलब जब आप इसका सेंटर ऑफ नए सिस्टम का निकालोगे, वो नया ये कहां पे आना चाहिए, अभी भी नए सिस्टम का सेंटर ऑफ मास भी इसी पॉइंट पर आना चाहिए। जो पहले सिस्टम का था, अभी ये पूरा सिस्टम सेट करने के बाद में भी सेंटर ऑफ मास उसी पॉइंट पर हमारा आना चाहिए। तो यहाँ पे हमें ये दे रखा है, ये समझ में आ गया होगा बेटा क्वेश्चन कि अपने पास में तीन पार्टिकल है जो थ्री कोमा टू कोमा वन पर है, थ्री केजी और टू केजी के एक दूसरा सिस्टम है जिसका यहाँ पर है। तो चलिए चेक करते हैं, इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। देखिए बेटा ध्यान से, तो पहले बात करें बेटा थ्री केजी, टू केजी और वन केजी, तो टोटल मिला के कितना हो गया सिक्स केजी। सिक्स केजी का जो सेंटर ऑफ मास है वो कहां पे है, थ्री कोमा टू कोमा वन पर है। चलिए ठीक है बेटा, कहां पे है, थ्री कोमा टू कोमा वन पर है। अब जो बोल रहा है कि एक आपने एक सिस्टम और बनाया थ्री केजी और टू केजी का, तो टोटल कितना हो गया अपने पास में, फाइव केजी हो गया। इसका जो सेंटर ऑफ मास है वो कहां पे दे रखा है अपने को, इसके सेंटर ऑफ मास की बात करें तो minus one three comma minus two पर, यहां पे लिख दीजिए बेटा, ये minus one three comma minus two पर दे रखा है, ये अपने पास में थ्री है। अब बोल रहा है कि आपको यहां पे, अब आगे question, where should we put a particle of mass five KG, हम फाइव केजी को कहां पे रखें कि सेंटर ऑफ मास उसी पोजीशन पर वापस आ जाए। तो मान के चलिए बेटा, मान के यहां पे मैंने सेंटर ऑफ मास कहीं पांच केजी रख दिया, पांच केजी रख दिया, ठीक है, जिसका मुझे पता नहीं है तो हमने इसके कोऑर्डिनेट मैंने क्या मान लिया बेटा, x comma y comma z मान लिए। हमें इसके सेंटर ऑफ मास का पता नहीं है तो हमने x comma y comma z मान लिया, ठीक है। बट ये बोल रहा है कि इस सिस्टम की वजह से पहला जो सेंटर ऑफ मास यहां था, अगला सेंटर ऑफ मास अब जो बनेगा वो भी थ्री कोमा टू कोमा वन पर होगा। ये system, system of centre of mass भी यहीं पे होगा। चलिए अब सिंपली हमें पता है सेंटर ऑफ मास का कॉन्सेप्ट हमें पता है, अगर सेंटर ऑफ मास हमें फाइंड करना है तो हमें फॉर्मूला पता है, अगर एक्स डायरेक्शन में निकालना है, वाई डायरेक्शन में निकालना है और जेड डायरेक्शन में, तीनों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो कितना हो जाएगा M one X one plus कितना हो जाएगा M two X two plus ये कितना हो गया M three X three upon में हो गया अपने पास में एम वन प्लस कितना हो गया एम टू और प्लस कितना हो गया एम थ्री। पूरे सिस्टम को मैं एक मास मान के और उसकी जो यहाँ पे सेंटर ऑफ मास की पोजीशन है उसको पोजीशन मान के सिंपली सेंटर ऑफ मास के कॉन्सेप्ट से इसको सोल्व कर लेता हूं। तो देखते हैं क्या आंसर इसका आता है। अभी सेंटर ऑफ मास जो ये है, ये किसकी वैल्यू है, एक्ससीएम की वैल्यू हो गई, ये किसकी वैल्यू होगी, वाईसीएम की वैल्यू होगी और ये किसकी वैल्यू होगी, जेडसीएम की वैल्यू होगी। रख दीजिए और चेक कीजिए बेटा क्या आंसर आता है। तो एक्ससीएम की वैल्यू आ गई थ्री, एम वन। पहले इसकी बात करें तो ये कहां पे रखा है, एक्स पे रखा है, तो इसको हमने ये मान लीजिए, इसको मान लीजिए तो ये हमें रखना है, तो ये हो गया अपने पास में कितना सिक्स इंटू थ्री प्लस दूसरा इस पार्टिकल की बात करें तो ये कितना हो गया फाइव कॉमा माइनस वन हो गया, प्लस तीसरे पार्टिकल की बात करें तो वो कितना हो गया फाइव कॉमा एक्स हो गया। अपॉन में इसको सोल्व किया तो कितना आ गया अपने पास में total mass five plus six plus five, ये हो गया five plus six plus five. Check कर लीजिए बेटा, इसको सोल्व करते हैं कितना आंसर आता है। ये हो गया अपने पास में eighteen minus five plus five x upon में ये कितना आ गया अपने पास में सिक्सटीन आ गया। ये वैल्यू कितनी आ गई सिक्सटीन, तो इसको सोल्व करते हैं तो कितना ये आ गया अपने पास में फोर्टी एट, ये कितना हो गया अपने पास में थर्टीन प्लस फाइव एक्स आ गया। ये इसको जब सोल्व करते तो ये वैल्यू कितनी आ गई बेटा अपने पास में thirty five, thirty five is equal किसके हो गया फाइव एक्स के, तो एक्स बराबर किसके आ गया सेवन, तो मतलब एक्स की वैल्यू तो कितनी आ गई अपने पास में सेवन। ऐसे ही अपन वाई और जेड को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो एक बार अपन ऑप्शन देखें बेटा ध्यान से, इस क्वेश्चन के अगर ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन देखो कहां पे है, सेवन देखें तो सेवन सिर्फ बेटा ऑप्शन नंबर सेकंड में, तो इसका कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। I hope ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई। ऐसे ही आप बेटा वाई और जेड भी कैलकुलेट कर सकते हो। अगर सिमिलर होते दो ऑप्शन कि भाई इसमें सेवन होता तो आपको वाई सी एम भी निकालना होता और जेड सी एम भी देखना होता, बट यहाँ पे तो अभी सेवन सिर्फ एक ऑप्शन में, तो इसका मतलब ऑप्शन से अपने पास में क्या होगा सेकंड करेक्ट होगा। चलिए बात करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर यहां पे बात करें क्वेश्चन नंबर नाइन की। क्वेश्चन नंबर नाइन हमारे पास में गिवन है, a sphere of diameter r is cut from a sphere of radius r such that the center of mass of the remaining mass be maximum distance from the original center, then the distance is। ये बेटा एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है। चलिए देखते हैं इस तरीके के क्वेश्चन आएंगे तो हम उनको कैसे सोल्व करेंगे। तो यहाँ पे बात की जा रही है बेटा स्फीयर ऑफ डायमीटर आर है, कोई अपने पास में स्फीयर है जिसका डायमीटर कितना दे रखा है अपने को, देखो the sphere of diameter R is cut from a sphere of radius R. अगर इसके रेडियस की बात की जाए बेटा यहां पे तो देखो इसके रेडियस तो हमारे पास में आर गिवन है, बट इसमें से कोई आर डायमीटर का एक स्पेयर दूसरा कट कर लिया जिसका रेडियस कितना हो गया आर बाई टू हो गया। जो हमारे पास में स्पेयर गिवन है वो आर रेडियस का है, बट इसमें से एक स्पेयर को आपने अलग कर लिया जिसकी रेडियस कितनी है आर बाई टू है। तो आप एक मतलब आप नॉर्मली पेन चलाए बिना भी बता सकते हो मास में कितना कितना मास इसका हो जाएगा। मान के चलते हैं अगर इसका मास हमारे पास में एम है तो इसका रिमेनिंग कट पार्ट का मास कितना हो जाएगा, आराम से बता सकते हो, बताओ बेटा जल्दी से, अपने को पता चल जाएगा कितना होगा। तो अगर जब सोल्व करते हैं तो इसका मास कितना होगा हमारे पास में, ये हो जाएगा एम अपॉन में इसका वॉल्यूम कितना हो गया, फोर अपॉन में three pi R cube into इसकी बात करें तो इसका कितना हो गया, इसका वॉल्यूम हो गया फोर अपॉन में थ्री कटे हुए पार्ट का pi R by two cube. तो जब सोल्व करते तो ये कितना आ गया अपने पास में एम बाई एट। जो कट हुआ है उस पार्ट का मास आ गया हमारे पास में कितना, एम बाई एट। अब तो कोई दिक्कत ही नहीं है। अब हम सिंपली सोल्व करना है, सेंटर ऑफ मास का कॉन्सेप्ट लगाना है और चेक करना है कितना होगा। तो देखो बेटा, इसको सेंटर ऑफ मास के कॉन्सेप्ट से जब सोल्व करते हैं तो हम लगाते हैं सेंटर ऑफ मास का कॉन्सेप्ट, ये हो गया अपने पास में एक्ससीएम, ये कितना हो गया M one X one minus M two X two, यहाँ पे माइनस इसलिए लगाया कि इसको कट किया गया बेटा, ये हो जाएगा अपने पास में M one plus M one plus M two, sorry यहाँ पे प्लस नहीं, यहाँ पे क्या लगाना अपने को माइनस लगाना है। ये आ गया अपने पास में M one minus M two, ठीक है। यहाँ पे कट का ऑप्शन है तो इसलिए माइनस, एड का होता तो प्लस। हमने सिंपली सेंटर ऑफ मास के कॉन्सेप्ट में ये चीजें सीखी है। तो अब देखिए इसके लिए लगाइए, एक्ससीएम की बात करें तो इसको सोल्व करते तो कितना आ जाएगा, पहला ये खुद जो स्फीयर है उसके सेंटर ऑफ मास की बात करें तो ये खुद ओरिजिन पर ही है, तो इसके लिए तो कितना हो गया बेटा एम कोमा जीरो हो गया, माइनस एम टू की बात करें तो इसका मास कितना हो गया, जो कट पार्ट है एम बाई एट हो गया, और उसके सेंटर ऑफ मास की डिस्टेंस कितनी है यहाँ से, इसके सेंटर ऑफ मास की डिस्टेंस की बात करें तो ये कितनी होगी अपने पास में, यहाँ पे ये होगी आर बाई टू, तो ये हो गया अपने पास में आर बाई टू अपॉन में इसका mass M minus M by eight. चलिए सोल्व कीजिए बेटा, देखते हैं इसका आंसर क्या था। आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं अब तो इसका आंसर अपन, तो ये वैल्यू आ जाएगी बेटा अपने पास में कितनी, minus M by eight into R by two upon में अगर बात करें तो ये कितना गया सेवन एम अपॉन में एट, एट से एट बेटा कैंसिल आउट हो जाएगा। तो ये वैल्यू पूरी जब सोल्व करते हैं तो ये कितना आ गया अपने पास में, एम से एम कट गया तो ये आ गया माइनस का आर अपॉन में सेवन कोमा टू, तो ये वैल्यू आ गई माइनस आर अपॉन में फोर्टीन। I hope ये बात आपको समझ में आ गई। यहाँ पे डिस्टेंस की बात की गई है तो ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी अपने पास में, डिस्टेंस हो जाएगी आर कोमा फोर्टीन। तो इस तरीके से अपन सेंटर ऑफ मास की अगर कोई पार्ट कट कर लेते हैं किसी स्फीयर में से, किसी डिस्क में से, तो इस तरीके का कॉन्सेप्ट लगा के अपन आसानी से फाइंड कर सकते हैं इसका आंसर क्या आएगा। तो इसके आंसर की बात करें तो इसका आंसर कितना हो जाएगा बेटा, आर अपॉन में फोर्टीन हो जाएगा। I hope ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। चलिए बात करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की और सोल्व करते हैं। हमारे पास क्वेश्चन नंबर टेन, क्वेश्चन नंबर टेन हमें बोल रखा है कि two particle of equal mass है वेलोसिटी we आई कितना है थ्री आई, और we to की बात करें तो कितना हो गया बेटा थ्री जी हो गया। The first particle has an acceleration three I plus three J while the acceleration of other particle is zero. Second particle का एक्सेलरेशन जीरो है। The centre of mass of two particle move, centre of mass बताना है कि वो किस पाथ को फॉलो करेगा जब हमें दो पार्टिकल की वेलोसिटी और उनका एक्सेलरेशन गिवन है। चलिए देखते हैं और सोल्व करते हैं ऐसे क्वेश्चंस को हम कैसे सोल्व करेंगे। तो देखो बेटा, पहले पार्टिकल की बात करें, दोनों का मास सेम है तो ये मैंने माना एम वन पार्टिकल है, इसकी वेलोसिटी अपने पास में गिवन है कितनी थ्री आई।
दूसरा पार्टिकल अपने पास में कौन सा हो गया, ये भी इसका मास भी m है, इसकी वेलोसिटी अपने पास में कितनी दे रखी है, थ्री जे दे रखी है। चलिए ठीक है बेटा, इसका एक्सीलरेशन की बात करें तो इसका एक्सीलरेशन हो गया अपने पास में three I plus three J हो गया, और इसके एक्सीलरेशन की बात करें तो ए टू का एक्सीलरेशन कितना हो गया, जीरो हो गया। चलिए ठीक है, अब ये किस पाथ को फॉलो करेगा, यानी अगर एक नॉर्मल वे में हम सोचें कि अगर इनकी वेलोसिटी और एक्सीलरेशन का रेशियो देख लें, अगर वो सेम आ रहा है तो इसका मतलब वो कोई स्ट्रेट लाइन को फॉलो कर रहा है, या फिर अगर उनके द्वारा एक्स, एक्स कोऑर्डिनेट में और वाई कोऑर्डिनेट में जो डिस्टेंस ट्रेवल करी जा रही है वो दोनों सेम है तो भी ये स्ट्रेट लाइन को फॉलो कर रहा है। तो अपन इसमें किसी भी कॉन्सेप्ट को अप्लाई करके इसका आंसर फाइंड कर सकते हैं। तो चलिए देखिए यहाँ पे इस क्वेश्चन में अपन बात करें, अगर सेंट्रो, पहले दोनों पार्टिकल के अपन सेंटर ऑफ मास की बात कर लें। यहाँ पे मान लीजिए कि ये दोनों पार्टिकल हैं, एक इधर जा रहा है और दूसरा पार्टिकल अपने पास में इधर जा रहा है, ये जा रहा है थ्री आई से और ये जा रहा है अपने पास में थ्री जे से। तो सेंटर ऑफ मास पहले वेलोसिटी का देखें अपन, वेलोसिटी के रिस्पेक्ट में तो ये आ जाएगा अपने पास में M one V one plus कितना हो जाएगा M two V two upon में M one plus M two. दोनों का मास सेम है तो हम सीधा कॉन्सेप्ट भी लगा सकते हैं, ये हो जाएगा V one plus V two by two. तो three I plus three J, तो वी सी एम की अगर बात करें तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास में three I plus three J upon में टू। कितनी वैल्यू आ जाएगी three I plus three J upon में टू। ये आ गया अपने पास में जो वेलोसिटी की बात की गई है, तो ये वेलोसिटी के लिए आ गया कितना three I plus three J upon में टू। ये वेलोसिटी का सेंटर ऑफ मास आ गया। अब अगर अपन एक्सेलरेशन की बात करें बेटा तो एक्सेलरेशन कितना आ गया, एसीएम की बात करें तो ये आ गया अपने पास में वही बात, अगर दोनों का मास सेम है तो मैं सीधा लिख सकता हूं A one plus A two by two क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे वैल्यू रख दीजिए, ये आ गया three I plus three J, दूसरे का एक्सेलरेशन जीरो अपॉन में टू, तो ये भी कितना आ गया three I plus three J upon में टू। अगर अपन बात करें बेटा देखो इनके एक्स कंपोनेंट, एक्स कंपोनेंट देखो एक्स कंपोनेंट और वाई कंपोनेंट दोनों को देखो, वेलोसिटी और एक्सेलरेशन को देखो, वेलोसिटी के भी एक्स कंपोनेंट सेम है और अपने पास में एक्सेलरेशन के भी एक्स कंपोनेंट सेम है। वेलोसिटी का Y component three J by two है और एक्सेलरेशन का भी कितना है थ्री जे बाई टू है। अगर अपन डिस्टेंस की बात करें तो एक्स का फॉर्मूला आप लगा के देख लीजिए बेटा, अगर हॉरिजॉन्टल में लगा रहे हो तो you x T, अगर टी टाइम में मैं बात करूं किसी में तो ये कितना हो जाएगा half A X T square. तो देखो बेटा you x की वैल्यू थ्री बाई टू रखोगे, ए एक्स की वैल्यू थ्री बाई टू रखोगे, टी सेम है। ऐसे ही मैं वाई की बात करूं तो ये कितना हो जाएगा अपने पास में U Y T plus half ए वाई टी स्क्वायर। तो यहाँ पे मैंने ए वाई की बात करी तो वो भी थ्री बाई टू है, और अपने पास में ए वी वाई की और यू वाई की बात करी थ्री बाई टू है, मतलब एक्स और वाई दोनों क्या आ रहे हैं यहाँ पे सेम आ रहे हैं। इसका मतलब इसका जो सेंटर ऑफ मास है वो किसको फॉलो कर रहा है, स्ट्रेट लाइन को फॉलो कर रहा है। यहाँ पे एक्स और वाई अपने पास में सेम है। तो चलिए देखते हैं इसका आंसर कौन सा होगा अपने पास में। तो ये होगा अपने पास में स्ट्रेट लाइन। ये किसको फॉलो करेगा बेटा, स्ट्रेट लाइन को फॉलो करेगा। I hope ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो हमने यहाँ पे बेटा टेंथ क्वेश्चन देखा, यहाँ पे सेंटर ऑफ मास के, अब यहाँ पे लोकस की बात करी गई थी कि इसका जो लोकस है वो कैसा होगा, किस मतलब पाथ को फॉलो करेगा। चलिए अब बात करते हैं बेटा अपन क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की। तो चलिए बेटा बात करते हैं अब क्वेश्चन नंबर इलेवन की। अब अपने पास में क्वेश्चन नंबर इलेवन है, देखिए ध्यान से क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या कह रहा है हमें। क्वेश्चन नंबर इलेवन में दिया गया हमें कि यहाँ पे a body just drop from a tower, एक कोई, कोई बॉडी है जिसको टावर से जस्ट ड्रॉप किया गया है, एक्सप्लोड इनटू टू पीस, जो टू पीस में डिवाइड होगी जिनके मास भी क्या है बेटा सेम है। जब वो गिर रही थी तो उस दौरान वो दो पार्ट में डिवाइड होगी। चलिए बेटा, which of the following is not possible, इनमें से गिवन में से कौन सा पॉसिबल नहीं है। हमें यहाँ पे ये चेक करना है कि इनमें से कौन सी कंडीशन पॉसिबल नहीं है। ध्यान दीजिएगा बेटा, जब भी क्वेश्चन ऐसा आए तो हमें यहाँ पे पहले देखना होता है कि क्वेश्चन में पूछा क्या गया है। तो यहाँ पे not possible पूछा गया है, तो आप ध्यान से सोल्व कीजिए कि ऐसी बातों को अंडरलाइन कर लीजिए कि हाँ ये बात हमें कही गई है। तो देखो, अगर कोई पार्टिकल यहां से आपने मीनार से एच हाइट से ड्रॉप करवाया, अब वो कहीं अलग, मान लो जब नीचे गिरा किसी टाइप तो वो दो पार्ट में डिवाइड हो गया, ये पार्ट भी इसका सेम है एम बाई टू और ये भी इसका सेम हो गया एम बाई टू। कौन सी कंडीशन की बात करें तो देखो, each particle will follow parabolic path, हाँ बिल्कुल दोनों पार्टिकल पैराबोलिक पाथ शो कर सकते हैं। अगर एक पार्टिकल इस डायरेक्शन में जा रहा है तो दूसरा ऐसे जा सकता है, तो पैराबोलिक पाथ वो शो कर सकते हैं। Only one part will follow para, ऐसा नहीं हो सकता। अगर करेंगे तो दोनों स्ट्रेट लाइन फॉलो करेंगे या दोनों पैराबोलिक पाथ फॉलो करेंगे, ऐसा नहीं हो सकता कि कोई एक पैराबोलिक पाथ फॉलो करे। तो यहाँ पे ये अपने पास में क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा कि अपने पास में ये सेकंड है, जो सेकंड अपने ऑप्शन नहीं होगा। Only one part will follow parabolic path, ऐसा पॉसिबल नहीं है। केवल एक टुकड़ा पैराबोलिक, दोनों या तो पैराबोलिक होंगे या दोनों स्ट्रेट लाइन में होंगे, क्योंकि मान लो एक पार्टिकल अगर इधर जा रहा है तो दूसरा इधर भी जा सकता है, अगर एक पार्टिकल इधर जा रहा है तो दूसरा पैराबोलिक होने की वजह से इधर जा सकता है। तो ऐसी कंडीशन पॉसिबल है, एक पैराबोलिक करे ऐसी कंडीशन पॉसिबल नहीं है। चलिए बेटा बात करते हैं question number next, question number twelve की। क्वेश्चन नंबर जो ट्वेल्व हमारे पास में गिवन है, a ball of mass m moving with velocity v। एक एम मास की बॉल है जो कितनी वेलोसिटी से मूव कर रही है, we velocity से कर रही है। ये क्या करती है, कोई अपने पास में पेंडुलम है जिस जो किसमें रखा हुआ है, रेस्ट में रखा हुआ है, जिसका मास कितना है टू एम है, उससे क्या कर रही है, ये स्ट्राइक कर रही है। If the collision is perfectly inelastic, तो आपको सबसे पहले ये कंडीशन समझनी है कि यहाँ पे इनइलास्टिक कोलिजन की बात की जा रही है। इनइलास्टिक कोलिजन मतलब जब इनइलास्टिक कोलिजन की बात करेंगे तो परफेक्टली इनइलास्टिक होती है तो पार्टिकल चिपक जाते हैं।
परफेक्टली इनइलास्टिक कोलिजन की बात की जाती है तो पार्टिकल आपस में क्या हो जाते हैं बेटा, चिपक जाते हैं, स्टिक हो जाते हैं। तो देखिए इसको अप्लाई करते हैं और कैलकुलेट करते हैं इसका आंसर। तो ये अपने पास में बात कर रहे हैं अपन एम मास की बॉडी है कोई, ये अपने पास में एम मास की बॉडी है जिसकी वेलोसिटी कितनी है, वी है, और कोई पेंडुलम है जिसका रेस्ट में है और इसका मास कितना दे रखा है हमें, टू एम दे रखा है। ये इससे आती है और आके इससे स्टिक हो जाती है। तो इसके इनिशियल मोमेंटम की बात करें तो इसका इनिशियल मोमेंटम तो कितना हो गया, एम वी हो गया, और इसका इनिशियल मोमेंटम कितना हो गया, जीरो हो गया। कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लग रहा, तो इसका मतलब हम मान के चलेंगे यहाँ पे मोमेंटम, लीनियर मोमेंटम क्या है, कंजर्व है। तो यहाँ पे देखा दूसरी कंडीशन की बात करें तो क्या हो रहा है, ये बॉल इससे आई और इससे चिपक गई, तो टोटल जो सिस्टम है वो क्या बन गया, टू एम प्लस एम, और ये कितने से गई, मान लो we dash speed से गई, और इसने एक नई हाइट गेन कर ली, ये, ये मतलब कितनी हाइट पे चली गई, ये जो हाइट है दोनों के बीच की ये कितनी हो गई, एच हो गई। ठीक है, अब इसको अप्लाई करते हैं और सोल्व करते हैं, इसका आंसर क्या आएगा। तो यहाँ पे दोनों स्टिक हो गई बेटा, चिपक गई, तो अपन अगर मोमेंटम कंजर्वेशन की बात करें तो पी इनिशियल is equal किसके हो जाएगा, पी फाइनल की। पी इनिशियल की बात करें तो वो कितना हो गया अपने पास में एम वी, क्योंकि दूसरे का तो रेस्ट में था जीरो हो गया, और ये कितना हो गया थ्री एम। तो इसकी स्पीड की बात करें तो ये होगी we dash, तो we dash की जो वैल्यू आ गई वो आ गई अपने पास में v by three. V dash किसके हो गया, we by three के हो गया। मतलब ये जो सिस्टम है वो कितने से मूव कर रहा है, we by three से मूव कर रहा है। अब इसके पास जो एनर्जी होगी वो ही इसको एच हाइट पे लेके जाएगी, तो इसके पास कौन सी एनर्जी होगी, काइनेटिक एनर्जी होगी। ये काइनेटिक एनर्जी इसको सपोर्ट करेगी एच हाइट पे जाने के लिए। तो अपन यहाँ पे एनर्जी लगाए तो इसके पास देखते हैं कि कौन सी एनर्जी है, काइनेटिक एनर्जी। तो वो हो गया अपने पास में थ्री एम और ये हो गया अपने पास में we dash square. इसकी वजह से इसको एनर्जी मिली थ्री एम मास सिस्टम को, ये होगी जी एच के, एच की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। तो देखिए बेटा we dash की वैल्यू पुट कर दीजिए, तो ये हो गया one by two, three M से थ्री एम कैंसिल आउट हो गया और वी की जगह हमने रखा वी, तो वी स्क्वायर बाई नाइन हो गया। ये कितना हो गया अपने पास में जी एच। तो टोटल जब सोल्व किया तो ये वैल्यू कितनी आ गई एच की, एच इज इक्वल आ गया वी स्क्वायर अपॉन में एटीन जी। कितना आ गया, वी स्क्वायर अपॉन में एटीन जी, ये एच की वैल्यू आ गई। चेक कर लीजिए बेटा कौन सा ऑप्शन करेक्ट है इसमें। तो ये देखते हैं तो हमारे पास में ऑप्शन कौन सा करेक्ट है, सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा, वी स्क्वायर अपॉन में एटीन जी। I hope ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। चलिए बात करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की। हमें नेक्स्ट क्वेश्चन जो गिवन है वो है हमारे पास में a body of mass M move, ये भी बेटा अपने पास में कोलिजन का क्वेश्चन है। देखिए a body of mass M moves with velocity v and collide elastically with another body of mass small m. कोई एक अपने पास में कैपिटल एम मतलब भारी बॉडी है जो कितनी वेलोसिटी से चल रही है बेटा, we velocity से चल रही है, और कोई बहुत हल्की उसके रिस्पेक्ट में बहुत हल्की बॉडी है जिसका द्रव्यमान बहुत कम है, मास बहुत कम है, उससे स्ट्राइक कर रही है। स्ट्राइक हो रही है बेटा अपने पास में इलास्टिकली, मतलब कोई एनर्जी लॉस नहीं हो रहा है। तो उस केस में हमें बताना है कि जो छोटी वाली बॉडी है उसकी स्पीड क्या होगी, छोटी वाली बॉडी है उसकी स्पीड क्या होगी, ये तो आपको देखने से पता चल गया होगा। अगर कोई भारी चीज आके छोटी मतलब स्मॉल छोटी सी पार्टिकल से टकराए तो वो बहुत ज्यादा स्पीड से जाएगा, जाएगा कितनी स्पीड से, ये इंपॉर्टेंट है। तो देखते हैं कितनी स्पीड से वो जाएगा। तो या तो आपको या तो आपको केस पता होंगे बेटा सारे, अगर अपने को केस पता है तो हमें पता है कि अगर heavy particle body small mass particle body से जो रेस्ट में स्ट्राइक करती है तो कितनी स्पीड हो जाएगी उसकी, टू we speed हो जाएगी। फॉर्मूले से भी चेक कर लेते हैं कितना होगा। तो अपन सीधा ही इसमें आफ्टर, आफ्टर स्ट्राइक अगर वेलोसिटी देखें तो ये हो जाएगा अपने पास में M two minus M one upon में M one plus M two, और ये कितना हो जाएगा अपने पास में you two plus बात करें तो ये कितना हो जाएगा two M one U one upon में M one plus M two. अब देखो बेटा, हमने माना है कि ये एम मास बॉडी है जो कितनी भी स्पीड से आ रही है वी से, और ये स्मॉल एम मास बॉडी है जो किसमें है बेटा रेस्ट में है, अभी इसकी वेलोसिटी जीरो है, तो ये वाला कंपोनेंट तो कितना हो गया जीरो हो गया, तो बचा ये कंपोनेंट। तो इस वैल्यू में हम देखते हैं तो ये कितना आ जाएगा टू एम वन अपॉन में, अगर एम वन एम टू से बहुत छोटा है तो ये देखें अपन we to की बात करें तो ये कितना आ जाएगा टू एम और इसकी स्पीड we upon में कितना हो जाएगा, इस एम टू तो बहुत छोटा है तो इसलिए एम ही रह जाएगा, तो एम से एम कैंसिल आउट हो जाएगा, तो कितना आंसर आ जाएगा टू we. तो हमने ये भी देखा था, पहले ही देख लिया था कि कितने से जाएगा, अगर छोटा पार्टिकल है तो वो टू we speed से चला जाएगा। और ये बेटा केस अगर हम याद रखते हैं तो हमारे बहुत हेल्प होती है, हमें थोड़ा टाइम बचता है, क्योंकि NEET का जो पेपर, क्वेश्चन पेपर होता है वो लेंथी होता है, तो हमें उसको कम टाइम में करने के लिए कुछ कॉन्सेप्ट ध्यान भी रखने होते हैं। चलिए बात करते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो हमारे पास में नेक्स्ट क्वेश्चन गिवन है। ये क्वेश्चन की two particle having position vector, पहले का जो पोजीशन वेक्टर है बेटा minus five I minus three J metre, और दूसरे का जो पोजीशन वेक्टर है वो है three I plus five J. दो पार्टिकल है जिनके अपने को पोजीशन वेक्टर गिवन है, पहले का दे रखा अपने पास में minus five I minus three J और दूसरे का बेटा three I plus five J. अब इसकी वेलोसिटी पहले की है बेटा four I plus three J और दूसरे की वेलोसिटी है A I plus seven B J. If they collide after three second, वो दोनों तीन सेकंड के बाद में एक दूसरे से कोलाइड करते हैं, तो हमें बताना है बी की जो वैल्यू है वो कितनी होगी। चलिए सबसे पहले तो बेटा इसका कॉन्सेप्ट अगर हम देखें तो अगर दो पोजीशन वेक्टर हमारे पास में गिवन है तो अगर वो स्ट्राइक करेंगे, एक दूसरे से कोलाइड करेंगे, तो इनका मतलब टी टाइम के बाद में जो पोजीशन वेक्टर होगा वो सेम होगा, तभी वो कोलाइड करेंगे। तो इसको अपन ऐसे माने कि इनका जो पोजीशन वेक्टर है वो सेम रहेगा। तो पोजीशन वेक्टर की बात करें तो अपन क्या हो जाएगा, पोजीशन वेक्टर are मान लीजिए पोजीशन वेक्टर है तो ये कितना हो जाएगा, initial position vector R naught मान लिया, प्लस वेलोसिटी कितनी है v, और कितने टाइम के बाद में है, टी टाइम के बाद में। तो पहले पार्टिकल आर ए की बात करूं, ऐसे ही बेटा ये अपने पास में आर ए आ जाएगा, ये वी आ जाएगा। ऐसे ही मैं दूसरे पार्टिकल आर बी की बात करूं स्ट्राइक होने के लिए, तो ये हो जाएगा मेरे पास में R B plus V B, और ये कितना हो गया, टी हो गया। दोनों पोजीशन स्ट्राइक को दोनों एक दूसरे से तभी टकराएंगे जब दोनों के पोजीशन वेक्टर क्या होंगे, सेम होंगे। इस केस में जब अपन इसको सोल्व करते हैं तो आसानी से कैलकुलेट करके अपन इसका आंसर प्राप्त कर सकते हैं। ये कितना आ जाएगा अपने पास में, अगर दोनों को रखें तो ये आ जाएगा R A minus R B is equal किसके हो जाएगा, यहाँ पे ये टी आ रहा है तो यहाँ पे अगर इसको देखें तो ये आ गया अपने पास में V B minus V A, और ये किसके इक्वल हो गया, टी के। तो बेटा इस फॉर्मूले को आप लगा दीजिए, कैलकुलेट कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। एक सिंपल सा क्वेश्चन है, यहाँ पे वैल्यू हमें रखनी है बेटा, क्योंकि ये अपने वेक्टर फॉर्म में दे रखा है और दोनों की स्ट्राइक होने की कंडीशन मैंने आपको बता दिया है कि इनका पोजीशन वेक्टर टी टाइम के बाद में टी कितना अपने पास थ्री सेकंड, थ्री सेकंड के बाद में अगर इनके पोजीशन वेक्टर सेम होंगे तो ये एक दूसरे से क्या करेंगे, आराम से कोलाइड करेंगे, स्ट्राइक कर जाएंगे। यानी अगर अपने इसको ऐसे सोचें कि मान के चलिए कि ये मान लो कोई पहला पार्टिकल है और ये दूसरा पार्टिकल है, पहले का पोजीशन वेक्टर और ये दूसरे का पोजीशन वेक्टर आर वन और दूसरे का are to. तो मान लीजिए कि अगर अपन यहाँ पे बात करें, हम एक किसी एक पोजीशन वेक्टर पे अपना ऑब्जर्वर को मान ले, तो वो ये देखेगा कि अब जब इसको ये अपन देखते हैं तो ये इसका क्या हो गया, ये इसका रिजल्टेंट पोजीशन वेक्टर हो गया, और अपन वेलोसिटी के लिए देख रहे हैं तो वो भी अपने पास में रिजल्टेंट वेलोसिटी वेक्टर हो जाएगा, ये वो भी आर है तो v into T क्या हो गया, पोजीशन वेक्टर हो जाएगा। तो उस केस में अगर अपन इन दोनों को बराबर कर देते हैं, ये अपने पास में पोजीशन वेक्टर और ये वेलोसिटी के कारण पोजीशन वेक्टर, ये दोनों क्या रहेंगे, इक्वल रहेंगे। तो उनमें क्या हो रही है, वो देखेगा कि स्ट्राइक हो रही है, क्योंकि इस पार्टिकल को स्ट्राइक के लिए इस पाथ को फॉलो करना होगा। तो यहाँ पे अपन दोनों की वैल्यू रख के चेक कर लेंगे, जो भी आंसर आएगा कैलकुलेट कर लेंगे। तो जब अपन यहाँ पे वैल्यू रखते हैं तो सारा डाटा हमारे पास में गिवन है बेटा, यूज कीजिए इसको। तो ये आ गया अपने पास में, ये कितना है minus five I minus three J, और are to कितना है थ्री आई फाइव जे, तो ये माइनस हो जाएगा, तो ये कितना आ गया आर ए आर बी की वैल्यू आ गई माइनस का एट आई, और ये कितना हो गया माइनस का एट जे। चलिए ठीक है बेटा, V A minus V B की बात करें, V B minus V A की बात करें तो ये कितना है ए और ये फोर है, तो यहाँ पे लिख दीजिए बेटा A minus four I plus दूसरे की बात करें तो कितना हो गया सेवन बी, ये हो गया सेवन बी माइनस थ्री, और ये क्या हो गया बेटा जे हो गया अपने पास में। दोनों के आई कंपोनेंट और जे कंपोनेंट को इक्वल कर लीजिए और ए और बी दोनों की वैल्यू आपके पास आ जाएगी। तो हमने जब वैल्यू रखी बेटा तो ये कितना आ गया माइनस का एट is equal ये कितना आ गया सेवन बी, और आपको बेटा सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा ना टाइम हमने लिखा नहीं, तो ये टाइम से भी मल्टीप्लाई करना होगा, तो टाइम कितना है यहाँ पे थ्री सेकेंड गिवन है, तो थ्री सेकेंड से मल्टीप्लाई करके लिखिए, तो ये हो गया seven B minus three, component equal कर रहे हैं और टाइम कितना है थ्री, थ्री को इससे भी मल्टीप्लाई कीजिए, थ्री को इससे भी मल्टीप्लाई कीजिए और दोनों को इक्वल कर दीजिए। तो चेक कीजिए बेटा ये वैल्यू कितनी आ रही है, तो ये वैल्यू आ जाएगी माइनस एट Is equal seven B minus का नाइन, तो ये आ गया अपने पास में वन, और सॉरी बेटा थ्री से सेवन को मल्टीप्लाई किया तो ये कितना गया ट्वेंटी वन, तो ये आ गया one is equal twenty one B के, तो बी की वैल्यू कितनी आ गई वन अपॉन में ट्वेंटी वन। I hope ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो इसका ऑप्शन देखें कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, तो ऑप्शन नंबर अपने पास में फोर्थ करेक्ट होगा, वन अपॉन में ट्वेंटी वन। तो बेटा ये हो गया अपने पास क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट जो अपने पास फिफ्टीन गिवन है। Question number fifteen, question number fifteen हमारे पास में गिवन है, a ping pong ball of mass M is floating in air by a jet of water emerging out of a nozzle. If the water strike the ping pong ball with a speed v and just after collision water falls dead, the rate of flow of water the nozzle is equal. ये तो सिंपल बेटा अपने पास में सिंपल सा क्वेश्चन हमारे पास में गिवन है कि कोई अपने पास में कोई बॉल है, ये पिंग पोंग बॉल हमारे पास में गिवन है जिसका मास कितना है, एम है, तो इस पे कितना लगेगा, ग्रेविटी की वेट कितना हो गया, एम जी हो गया। अब इस पे अपने पास में ये कोई अपने पास में एक ping pong ball of mass M, अब यहाँ पे इस पे अपने देखा ये पानी जो जा रहा है इसकी स्पीड कितनी है, ये रेट हमें फाइंड करनी है। जो छिद्र से ये अपने कोई पाइप मान लीजिए, पाइप अपने ऐसे लगा रखा है, इसके ऊपर बॉल है, पाइप से पानी जा रहा है, जिसकी वजह से बॉल यहाँ पे देखिए ये कोई बॉल है और पाइप से पानी जा रहा है, इस वजह से ये ऐसे यहाँ पे रुकी हुई बॉल है। तो यहाँ पे अपन देखते हैं कि अपने को पता है एफ इज इक्वल किसके होता है, डेल्टा पी अपॉन में डेल्टा टी के होता है, तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, एम जी के। तो पर सेकंड कितना मास पानी का बाहर आ रहा है ये चेक करें तो अपन क्या लिख देंगे, वी, और कितना पानी बाहर आ रहा है बेटा, डीएम बाई डी टी पानी बाहर आ रहा है, क्योंकि फाइनल मोमेंटम क्या है, जीरो, ऑलरेडी यहाँ पे गिवन है। देखो यहाँ पे the ball strike the ping pong with speed and just after collision water falls dead, ये अपने मान लो इसकी वेलोसिटी वो फ्रीली गिर रहा है तो इसकी वेलोसिटी जीरो होगी। तो यहाँ पे अपने पास में ये कितना गया, V D M by D T, ये किसके इक्वल हो जाएगा, एम जी के इक्वल हो जाएगा। तो जो पानी के बाहर आने की रेट है बेटा D M by D T, वो कितना गया, एम जी अपॉन में वी के इक्वल हो गया। तो देखें तो इसका कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, एम जी अपॉन में वी. I hope ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। ये एम मास से लिक्विड बना, इसमें से पाइप से बाहर आ रहा है टी टाइम में, तो ये इसकी फ्लो रेट होगी, द्रव्यमान प्रति सेकंड। यहाँ पे अगले, यहाँ पे हमें ऑलरेडी गिवन है, मास पर सेकंड हमें फाइंड करना है। चलिए बेटा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन हमें गिवन है a rocket of mass hundred KG, यहाँ पे exit gas at a rate of two KG per second. इसका मास हमें ऑलरेडी कितना गिवन है, रॉकेट का जो मास है वो कितना है, वन थाउजेंड केजी है, वन थाउजेंड केजी गिवन है। और इससे गैसें जो बाहर आ रही है, ये गैस कितनी स्पीड से बाहर आ रही है, टू केजी पर सेकंड, मतलब डीएम अपॉन में डीटी की वैल्यू हमारे पास में कितनी है बेटा, टू केजी पर सेकंड है। और उनकी वेलोसिटी भी दे रखी है, तो ये वेलोसिटी कितनी है अपने पास में, फोर थाउजेंड।
मीटर पर सेकेंड है। The thrust develop on the rocket, क्योंकि जितनी गैसें बाहर आएंगी उतनी स्पीड से रॉकेट ऊपर उठेगा, तो यहाँ पे हमें थ्रस्ट की वैल्यू फाइंड करनी है, तो थ्रस्ट कितना हो जाएगा, थ्रस्ट की बात करें तो ये कितना हो जाएगा, V D M by D T हो जाएगा। तो सीधा अप्लाई कर दीजिए बेटा, वी की वैल्यू दे रखी है 4000, कितनी रेट से गैस बाहर आ रही है बेटा, वो 2 केजी पर सेकेंड है, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, 8000 केजी मीटर पर सेकेंड। तो अपने पास में ये न्यूटन हो गया, इतना ही तो फोर्स होगा, ये जो थ्रस्ट होता है वो फोर्स ही तो होता है, तो वो हो गया अपने पास में 8000 न्यूटन। I hope ये बात आपको समझ में आ गई होगी। चलिए बात करते हैं, ये आसान क्वेश्चन था बेटा, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17। इस क्वेश्चन में हमें दे रखा है बेटा, a block Q of mass M is placed on a horizontal frictionless surface AB and a body P of mass M release on its frictionless slope. If P slide by a length L on the slope of inclination theta, ये कोई थीटा एंगल दे रखा है, ये ब्लॉक इस पे क्या हो रहा है, स्लिप कर, यहाँ पे ब्लॉक यहाँ पे दे रखा है, स्लाइड कर रहा है। अब हमें पूछा है Q would slide by a distance, कितने डिस्टेंस क्यू, अगर ये नीचे जाएगा तो ये कितना स्लाइड कर जाएगा, ये हमें बताना है। चलिए इस क्वेश्चन से पहले मैं एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट आपको बताता हूं बेटा, और उससे अपन इसको सोल्व करते हैं। देखिए ध्यान से, हमने बेटा ये वेज वाला एक कॉन्सेप्ट देखा था कि एक एम मास का आदमी है, वो किसी यहाँ पे किसी वेज पे खड़ा है, किसी प्लांक पे खड़ा है। जब ये मान लीजिए कि इसकी लेंथ कितनी अपने पास में एल है, तो जब ये स्मॉल एम मास का आदमी एम मास पे चल के इधर जाता है, इस कॉर्नर पे अगर ये आ जाए, इसने अपनी पोजीशन को चेंज कर लिया, तो उस केस में ये प्लांक कितना दूर जाएगा ये हमें बताना था। तो इसकी हमने ट्रिक सीखी थी कि कितना ब्लॉक कौन जा रहा है, एक्स हमें फाइंड करना था, तो इसकी ट्रिक हमने क्या कि एम मास का ब्लॉक कितना चला, एल चला, अपॉन में हमने क्या सीखा था, total mass M plus M. ये कॉन्सेप्ट हम सिंपली लगा के कैलकुलेट किया था, तो हमारे पास में ये आया था small M into L upon में एम प्लस एम, यहाँ पे कैपिटल एम इस, इसका है, चेक कर लिया था, इससे आंसर है। सेम इसी कॉन्सेप्ट को हम इसमें भी लगा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे रिलेटिव वेलोसिटी हमने रिलेटिव पोजीशन को चेंज करके हमने कैलकुलेट किया। तो यहाँ पे भी देखिए बेटा, एक देखा ये हो गया, ये अपने पास में थीटा एंगल पर है, जो क्यू मास है ये एम हो गया, और ये ब्लॉक अपने पास में ऑलरेडी गिवन है स्मॉल एम मास का जो चल रहा है, इसको ये लेंथ एल चलना है, ठीक है, ये कितनी लेंथ है, एल है। क्यों ना मैं इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट बना लूं, तो इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट कितना हो जाएगा, एल कोस थीटा हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। जब ये एल कोस थीटा चला तो ये कितना चलेगा, एक्स चल जाएगा, तो एक्स कितना चलेगा, रिलेटिवली चेक करें तो एक्स कितना हो जाएगा, स्मॉल एम मास कितना चला, एल कोस थीटा चला, अपॉन में क्या लिख देंगे, टोटल मास, तो ये M plus capital M. Simple concept है बेटा, I hope ये बात आपको समझ में आ गई होगी। मैंने इसका कॉन्सेप्ट बता के आपको बताया, तो ये सिंपल सा तरीका है जिससे अपन इसको कैलकुलेट कर सकते हैं इस क्वेश्चन को। तो यहाँ पे ये आ गया अपने पास में एम, और यहाँ पे इसमें हमने हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट इस लेंथ का देखा तो वो कितना था, L cos theta. जब ये ब्लॉक नीचे जाएगा तो ये ब्लॉक इधर डिस्प्लेस हो जाएगा, कितना डिस्प्लेस होगा ये हम चेक कर सकते हैं, M L cos theta upon में M plus M. I hope ये बात आपको समझ में आ गई होगी। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगर नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें तो क्वेश्चन हमारे पास में गिवन है, a body is allowed to fall on the ground from a, यहाँ पे बेटा इसके कॉन्सेप्ट की इसके आंसर की बात करें तो इसका कौन सा आंसर करेक्ट होगा हमारे पास में, स्मॉल एल, फोर्थ ऑप्शन अपने पास में क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, एम प्लस एम के, M L cos theta upon में M plus M, fourth option इसका करेक्ट होगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में गिवन है, a body is allowed to fall on the ground from a height H one, H one height से कोई बॉडी को गिराया जाता है, if it is rebound to a height H two, ये एच टू हाइट पे रीबाउंड करती है, तो हमें बताना है द कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन क्या होगा। तो हमें पता है बेटा कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन क्या होता है, आप अब स्ट्राइक के बाद में वेलोसिटी अपॉन में स्ट्राइक के पहले वेलोसिटी। तो देखिए ध्यान से लगा दीजिए coefficient of restitution, E is equal कितना हो जाएगा, वेलोसिटी आफ्टर स्ट्राइक अपॉन में वेलोसिटी बिफोर स्ट्राइक। तो आफ्टर स्ट्राइक से पहले वेलोसिटी, बिफोर स्ट्राइक के बाद में वेलोसिटी कितनी है, v is equal root two G, और कितनी हाइट पे जा रहा है ये रिबाउंड, कितनी हाइट पे हो रहा है, एच टू पे। और शुरुआत में इसकी कहां से गिराया गया, इसको एच वन हाइट से गिराया गया, और ये रिबाउंड कितना हो रहा है, एच टू तक हो रहा है। तो ये हो गया इसका we one और ये हो गया अपने पास में इसका we to, तो ये हो गया टू जी एच वन। तो कोफिशिएंट ऑफ रेस्टिट्यूशन कितना गया, रूट एच टू अपॉन में एच वन। देखिए बेटा कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, तो इसका ऑप्शन अपने पास में कौन सा होगा, सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा। I hope ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे। तो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट हमारे पास में गिवन है, एक कारपेंटर हैज ए, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 19 की बात करें, carpenter has a constructed a toy as shown in figure. ऐसा कोई उसने ऐसा कोई डायग्राम सेट किया बेटा कारपेंटर ने बनाया, जिसमें इसने एक तो ये सॉलिड कोन ले लिया, यहाँ पे ये सॉलिड कोन काम में लिया है, और एक ये सॉलिड स्फीयर काम में लिया है। सॉलिड कोन है और ये क्या देखा सॉलिड स्फीयर हमारे पास में गिवन है, ये सॉलिड स्फीयर इसने काम में लिया है, ठीक है। जिसके हाइट कोन की तो है बेटा हाइट फोर आर है और इसकी रेडियस टू आर है, और जो स्फीयर है उसकी जो डायमीटर टू आर है, मतलब रेडियस कितनी होगी, आर होगी। चलिए तो सिंपली अगर अपन इसको देखें बेटा तो हमें एक बात तो पता चल गई कि हमें सेंटर ऑफ मास पता होना चाहिए। तो सॉलिड कोन का सेंटर ऑफ मास कहां पे होता है, I hope ये तो अपने को आता होगा। तो आई कितना होता है, सॉलिड कोन के सेंटर ऑफ मास की बात करें तो वो एच बाई फोर पर होता है। एच की वैल्यू कितनी है, फोर are, तो फोर आर अपॉन में फोर कितने पे हो गया, इसका सेंटर ऑफ मास हो गया आर पे। और स्फीयर की बात करें तो ये स्फीयर के लिए देखें तो ये कितने पे हो जाएगा बेटा, ये डिस्टेंस की बात करें तो ये हो गया फोर आर प्लस इसकी रेडियस, तो ये कितनी हो गया अपने पास में, ये किस पोजीशन पे होगा अपने पास में, फाइव are पे होगा। अब चलिए इस पे सेंटर ऑफ मास का कॉन्सेप्ट लगा दीजिए और चेक करते क्या आंसर इसका आएगा। बेटा यहाँ पे अपने को सॉलिड कोन का, क्योंकि मैंने आपको पहले क्वेश्चन में ही बताया था कि कुछ शेप और साइज होती है जिनका हमें याद होना चाहिए ताकि क्वेश्चन हमारा आसानी से सोल्व हो जाए। तो इसी क्वेश्चन को हमें सोल्व करना है। यहाँ पे एक रिलेशन दे रखा है बेटा कि जो पदार्थ का घनत्व है, ठोस गोले के पदार्थ का जो घनत्व है ठोस शंकु के पदार्थ से, अगर मैं स्फीयर की बात करूं तो इसकी डेंसिटी अपने पास में कौन है उससे कितना है, ट्वेल्व टाइम्स ज्यादा है। तो देखते हैं इसका सेंटर ऑफ मास कहां पे होगा। चलिए चेक करते हैं इसके सेंटर ऑफ मास को। सेंटर ऑफ मास की पोजीशन फाइंड करते हैं तो वाईसीएम देख लीजिए, वाईसीएम पे इसका सेंटर ऑफ मास प्रेजेंट होगा, तो ये हो जाएगा अपने पास में M one Y one plus कितना हो जाएगा M two Y two upon में कितना हो गया M one plus M two. यहाँ पे मास की जगह में क्या दे रखा है डेंसिटी, डेंसिटी की टर्म में डेंसिटी इंटू वॉल्यूम हो जाएगा। तो अप्लाई कर दीजिए बेटा, कितना आंसर आता है यहाँ पे वाईसीएम, ये हो गया rho one V one Y one plus rho two V two Y two upon में कितना हो गया rho one V one plus rho two V two. अब सिंपल वैल्यू पुट करनी है, कैलकुलेट करना है, तो I hope इसका आंसर आपके पास है आ जाएगा। तो चेक कर लीजिए बेटा अब क्या आंसर आना है इसका। तो यहाँ पे वैल्यू रखते हैं, पहले रो वन की बात कर लेते हैं। तो रो वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, अपने पास में कौन है तो कौन का कितना होता है पाई आर स्क्वायर एच होता है। तो पाई आर की बात करें तो रेडियस दे रखी है टू are, into H की बात करें तो कितनी हाइट दे रखी है अपने पास में, सॉरी फोर आर, हाइट कितनी दे रखी है फोर आर. ऐसे ही रो टू की बात करें तो कितना हो जाएगा, स्फीयर है, स्फीयर का वॉल्यूम कितना होता है, ओ सॉरी यहाँ पे डेंसिटी की बात करें ना, ये सॉरी मैंने इसके यहाँ पे इसका वॉल्यूम, ये बेटा वॉल्यूम है, इस वॉल्यूम हो गया। और दूसरे का we to की वॉल्यूम की बात करें तो स्फीयर का वॉल्यूम कितना हो गया फोर अपॉन में थ्री पाई आर क्यूब, तो इसकी रेडियस कितनी है आर ही है, तो ये हो गया बेटा अपने पास में आर क्यूब. ये डेंसिटी में रिलेशन है, इसका अगर रो है, आप अगर जो अपने पास में कौन है उसकी डेंसिटी रो मानते हो तो इसकी स्फीयर की कितनी माननी होगी, ट्वेल्व रो माननी होगी। ये फॉर्मूले में लगा दीजिए बेटा, कैलकुलेट कर लीजिए जो भी आंसर आता है। तो सिंपल यहाँ पे चेक करते तो ये आंसर कितना आ जाएगा, ये हो गया अपने पास में रो, मैं कौन की बात कर रहा हूं, इंटू we कितना आ गया पाई टू आर का स्क्वायर इंटू इसके ये कितना हो गया four R into Y one का मान कितना है, हमने पहले ही देख लिया था कि ये एच बाई फोर होता है। सॉलिड कोन का जो बात करें, सॉलिड शंकु की बात करें तो उसका सेंटर ऑफ मास कहां पे होता है, एच बाई फोर पे होता है। तो एच उसकी हाइट कितनी है फोर आर अपॉन में फोर, मतलब कितने पे हो जाएगा आर पे हो जाएगा। प्लस दूसरे की बात करें तो ये कितने टाइम्स है ट्वेल्व टाइम्स है, तो ये हो गया ट्वेल्व रो। वी की बात करें तो इसका वी कितना हो जाएगा, यहाँ पे अगर अपन वी की बात करते हैं तो ये वी कितना हो जाएगा इसका, देखिए ये हो गया अपने पास में फोर अपॉन में थ्री पाई और ये कितना हो गया आर क्यूब हो गया, और इसकी हाइट कितने पर है, ये फाइव are पर है। अपॉन में इसके डेंसिटी अपॉन में वॉल्यूम वापस से लिख दीजिए, तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी रो वन रो इंटू यही आ गया अपने पास में पाई टू are का स्क्वायर इंटू ये हाइट कितनी होगी फोर are plus इसकी बात करें तो ये हो गया twelve rho into four upon में थ्री पाई और इसकी रेडियस कितनी है आर क्यूब. इसको सोल्व कर लीजिए बेटा, सोल्व करने पर आप इसका आसानी से आंसर प्राप्त कर लोगे, जो भी आएगा तो ऑप्शन अब जब आप सोल्व करोगे तो आप देखते हो कि इसमें जो वैल्यू है at a distance of two R from, at a distance three R from, at a four R, तो इसमें जो भी है सोल्व करके आप देख लीजिए, इसका जो भी आंसर है वो आप यहाँ पे गेन कर लोगे। तो 19 की अगर बात करें तो 19 क्वेश्चन में बात करें तो अपने पास में कौन सा होगा, थर्ड आंसर करेक्ट होगा, at a distance of four R from O. इस पॉइंट ओ से कितने पे होगा, इसका centre of mass four R distance पे होगा। कैलकुलेट कर लीजिए बेटा, आसानी से आपका आंसर यहाँ पे आ जाएगा। वैल्यू को कैलकुलेट करना और सोल्व करना है। I hope ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। चलिए बात करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की। जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में गिवन है, a body is rotating with angular velocity omega, omega से रोटेट कर रही है, after T time its axis became horizontal. थोड़े पहले तो ये बेटा ऐसे रोटेट कर रही है, थोड़े टाइम बाद में ये ऐसे रोटेट करने लग जाती है। इसके टी टाइम के बाद में घूमने के जो पहले ये इस डायरेक्शन में घूम रही थी, अब ये इस डायरेक्शन में हॉरिजॉन्टली घूमना स्टार्ट कर गई। तो हमें बताना है moment of inertia of body I, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होगा, calculate torque applied on a body. यहाँ पे हमें देख रहा है वस्तु पर लगाया गया बल आघूर्ण क्या होगा यदि वस्तु का, सॉरी हमें देख रहा है कि इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना है, आई है, तो इसका टॉर्क कितना होगा, हमें टॉर्क फाइंड करना है। तो बेटा एंगुलर मोमेंटम के केस में हमें पता होता है कि अगर आई में रिलेशन देखना है तो टॉर्क का रिलेशन क्या होता है, टो is equal, अगर बात करें अपन इसकी तो टॉर्क का रिलेशन क्या होता है, tau is equal D L by D T. तो एंगुलर मोमेंटम की जो चेंज रेट होती है वो टॉर्क होती है, ठीक है। तो अब यहाँ पे अगर अपन बात करें तो टॉर्क की बात करें तो ये कितना हो जाएगा अपने पास में, डीएल यानी डेल्टा लिख देते हैं, डेल्टा एल अपॉन में डेल्टा टी। तो यहाँ पे एल कितना होता है, अगर एंगुलर दे रखा है तो एल कितना हो गया, आई ओमेगा हो गया अपॉन में टी। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूं I two omega two minus I one omega one upon में टी के हो गया। बट पहले ये एक्सिस रोटेशन ये है तो इसका मतलब पहले इसका आई ओमेगा दोनों का सेम ही है, तो ये हो गया अपने पास में आई ओमेगा किस डायरेक्शन में है, जे में है। अभी ये हॉरिजॉन्टली घूमने लगी तो इसका देखो एंगुलर वेलोसिटी की अब कैलकुलेट अपन एल को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो एल पहले कितना हो गया अपने पास में, कैसे घूम रहा है, ये जे डायरेक्शन में घूम रहा है और उसके बाद में किसमें घूमने लग गया, ये आई में घूमने लग गया। तो ये कितना हो जाएगा अपने पास में आई ओमेगा, और ये किस डायरेक्शन में है, आई में है।
अपॉन में कितना हो गया, टाइम टी हो गया। तो अगर रिजल्टेंट इसका मैग्नीट्यूड फाइंड करें आई और जे का, तो आई और जे का मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा अपने पास में, रूट टू हो जाएगा, क्योंकि 90 डिग्री हो गया। तो ये हो गया अपने पास में आई ओमेगा अपॉन में टी हो गया। सिंपल हमें ये ध्यान रखना है बेटा कि जो पहले एक्सिस रोटेशन ये था, अभी एक्सिस रोटेशन क्या हो गया इसका, ये हो गया। पहले ये ऐसे घूम रही थी, अब ये घूम रही है, मतलब इसमें कितना आ गया, थीटा की वैल्यू की बात करें तो कितना डिग्री हो गया, 90 डिग्री हो गया। अगर ये अपने पास में एल है और ये एल है, ये अपने पास में वेक्टर क्वांटिटी है, अगर दो वेक्टर क्वांटिटी की बात करें दोनों के बीच में 90 डिग्री का एंगल हो, तो अगर रिजल्टेंट की बात करें तो कितना होगा, root L square plus L square plus two L square cos theta, cos theta तो 90 हो गया। तो ये अपने पास में सोल्व करें तो रिजल्टेंट कितना आ गया अपने पास में, एल रूट टू आ गया। एल की वैल्यू कितनी है, I omega, I omega upon में टू आ गया। सिंपली वैल्यू रख के देखना था कितना आंसर इसका आ जाएगा, क्योंकि ये इसमें जो एक्सिस रोटेशन हुआ है वो कितने पे हुआ बेटा, 90 डिग्री पे हुआ। यहाँ पे वैल्यू रख दीजिए और कैलकुलेट कर लीजिए इसका आंसर जो भी आता है। तो इसमें ऑप्शन की बात करें तो अपने पास कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, इसका ऑप्शन करेक्ट होगा अपने पास में 4। I hope ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो हमने यहाँ पे बेटा 20 क्वेश्चन देखे, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 21 की। देखिए बेटा ध्यान से, क्वेश्चन नंबर 21 ये अपने पास में गिवन है a particle of mass m, ये अपने पास में कोई मास दे रखा है, कोई पार्टिकल का कितना है 5 KG, is moving with a uniform speed v is equal three root two, जो कितने से मूव कर रहा है, थ्री रूट टू से मूव कर रहा है। और हमें क्या दे रखा है, एक्स ओ वाई प्लेन में मूव कर रहा है, ये एक प्लेन में थ्री रूट टू वेलोसिटी से मूव कर रहा है। चलिए ठीक है बेटा, आगे दे रखा है कि ये एक लाइन को फॉलो करता है, y is equal x plus four, इस लाइन को ये फॉलो कर रहा है। चलिए ठीक है, तो मतलब ये लाइन हमारे काम में आएगी परपेंडिकुलर डिस्टेंस के लिए। तो हमें यहाँ पे देखना होगा जो पॉइंट होगा, जिस पॉइंट पे हमें इसका ये निकालना होगा, एंगुलर मोमेंटम निकालना होगा, तो उस पॉइंट के लिए अपने को वो यहाँ पे लाइन की परपेंडिकुलर डिस्टेंस पता चल जाएगी। चलिए ठीक है, देखते हैं एक बार। तो हमें बताना है the magnitude of angular momentum about origin, origin के अबाउट इसका एंगुलर मोमेंटम क्या होगा। चलिए पहले तो अपनी इस इक्वेशन को देखें बेटा, ये दे रखी है y is equal x plus four. अगर इस लाइन को मैं ध्यान से देखूं तो ये दे रखा है मेरे पास में x minus Y, sorry अगर ये इसी लाइन को अपन देखें y is equal x plus four, इसका ग्राफ बनाए तो y is equal x plus four का ग्राफ कैसा होता है हमारे पास में, इस तरीके का होता है। ठीक है, ये किसका ग्राफ हो गया बेटा, x plus four का। ये पॉइंट कितना हो गया अपने पास में, जीरो कॉमा फोर हो गया। चलिए ठीक है, y is equal x plus four की लाइन आ गई हमारे पास में, क्योंकि m यहाँ पे प्लस है, इंटरसेप्ट भी प्लस है, तो लाइन ऐसे ड्रॉ होगी। ये अपने पास में y component है और ये x component है। ओरिजिन पॉइंट हो गया ये वाला, ये कितना हो गया अपने पास में, जीरो कॉमा जीरो, ये अपने पास में हो गया ओरिजिन पॉइंट।
चलिए अब हमें इस लाइन का परपेंडिकुलर डिस्टेंस देखना है। तो बेटा कोई अगर अपने पास में ये लाइन हो और ये अपने पास में कोई पॉइंट हो जिसके अपने दे रखे हैं, अगर इसके कंपोनेंट्स हैं एक्स वन और वाई वन, ठीक है, अगर ये लाइन है जिसकी अपने पास में इक्वेशन गिवन है A X plus B Y plus C बराबर जीरो, तो अगर हमें लाइन पर पॉइंट से परपेंडिकुलर डिस्टेंस देखनी है तो इसका जो फॉर्मूला होता है बेटा, तो हम क्या देखेंगे, इसके फॉर्मूले में क्या करना है, ये जो कंपोनेंट्स है इसकी वैल्यू पुट कर दीजिए, तो ये वैल्यू आ जाएगी परपेंडिकुलर डिस्टेंस की जो बात करें तो वो कितनी आ जाएगी, ए एक्स वन प्लस यहाँ पे मैं वैल्यू पुट कर रहा हूं B Y one plus C upon में जो एक्स और वाई है इसके कंपोनेंट्स, तो ये कितना हो जाएगा A square plus B square. तो ये कैलकुलेट कर ली मैंने परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी होगी, A X one plus B Y one plus C upon में root A square plus B square. ये लाइन हमारे पास में सेम वो ही है, ये लाइन दे रखी है कितनी, X minus Y plus four is equal zero, ये तो हमें लाइन दे रखी है। ओरिजिन पॉइंट कितना, किस पॉइंट से परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालनी है अपने को, ओरिजिन से निकालनी है, जीरो कोमा जीरो से निकालनी है, कोई दिक्कत नहीं। परपेंडिकुलर डिस्टेंस के लिए अपने पास में ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस होगी, कितनी होगी ओरिजिन से अगर अपन चेक करें तो अपने को क्या करना है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस का फॉर्मूला अप्लाई कर देना है। तो ये फॉर्मूला कितना हो जाएगा परपेंडिकुलर डिस्टेंस का बेटा, एक्स वन की वैल्यू कितनी है जीरो, वाई वन की वैल्यू कितनी है जीरो क्योंकि ओरिजिन है, प्लस सी, सी की वैल्यू कितनी दे रखी है हमें फोर अपॉन में इसकी वैल्यू कितना है, ए की वैल्यू कितनी है इस लाइन के लिए वन और बी की वैल्यू कितनी है माइनस वन, तो root one square one square कितना हो गया रूट टू हो गया। तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस तो आ गई हमारे पास में फोर रूट टू। अब हमें इसमें क्या बताना है, हमें बताना है इसका मास कितना दे रखा है फाइव, मास है फाइव और वेलोसिटी कितनी है थ्री रूट टू है, तो इसका एंगुलर मोमेंटम कितना हो जाएगा एम वी अपॉन में इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस जो भी दे रखा है अपने पास में, ये इसकी perpendicular distance L is equal कितना हो गया एम we are हो गया। तो यहाँ पे परपेंडिकुलर डिस्टेंस लेनी है वेलोसिटी के लिए, तो अब देखते हैं इसका आंसर क्या आएगा अपने पास में। तो ये आ गया फाइव इंटू इसकी वेलोसिटी होगी थ्री रूट टू इंटू अपने पास में परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना है फोर अपॉन में रूट टू, तो सोल्व किया तो ये कितना आ गया अपने पास में सिक्सटी आ गया। क्योंकि अपन एंगुलर मोमेंटम की बात करें तो वो कितना होता है बेटा अपने पास में आर क्रॉस पी होता है, तो वो पी एंगुलर मोमेंटम पी के भी परपेंडिकुलर होता है और आर के भी परपेंडिकुलर होता है। यानी हमें इसमें अगर पी दे रखा है तो आर को आर का अपने पास में वर्टिकल कंपोनेंट परपेंडिकुलर कंपोनेंट लेना होता है, और अगर आर दे रखा है तो पी का परपेंडिकुलर कंपोनेंट हमें यहाँ पे लेना होता है, क्योंकि हम इसको क्या लिखते हैं एल इज इक्वल लिखेंगे आर पी साइन थीटा। तो साइन थीटा के लिए हमें इसका परपेंडिकुलर कंपोनेंट चाहिए, तो वो हमने परपेंडिकुलर डिस्टेंस यहाँ पे फाइंड कर ली और ये अब इसका आंसर आ गया। I hope ये बात आपको समझ में आ गई होगी। तो अगर इसके ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा, ऑप्शन सेकंड करेक्ट होगा। सिंपल आपको ये फॉर्मूला ध्यान रखना है बेटा, वैल्यू ध्यान रखनी है, यहाँ पे परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालनी है और कैलकुलेट कर लेना है।
चलिए बात करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की। अब बात करते हैं बेटा क्वेश्चन नंबर 22 की। देखिए क्वेश्चन नंबर 22 क्या कह रहा है, एक कोई अपने पास में सॉलिड सिलेंडर है जिसपे एक रस्सी लिपटी हुई है और उससे एक स्मॉल एम मास यहाँ पे इस पे लटकाया गया। उसका जो सिलेंडर है उसका मास हमें दे रखा है कैपिटल एम और ये स्मॉल एम मास इस पे लटकाया गया। ये जब रस्सी नीचे आती है तो ये भी घूम रहा है सिलेंडर, और ये घूम रहा है तो इसमें क्या होगा, टॉर्क जनरेट होगा। चलिए चेक करते हैं। सबसे पहली बात बेटा, अगर सॉलिड सिलेंडर की बात की जाए जो अपनी एक्सिस के अराउंड क्या कर रहा है, अगर ये घूम रहा है तो इसका अगर अपन निकालें, आई निकालें तो आई कितना हो जाएगा अपने पास में, सॉलिड सिलेंडर का हमें पता है M R square by two होता है। यहाँ कैपिटल एम इसका मास है तो ये हो गया M R square by two. चलिए ठीक है बेटा, अब इसकी इक्वेशंस बनाते हैं और देखते हैं इसका आंसर क्या आएगा। यहाँ पे सबसे पहले तो हम देख रहे हैं कि ये जो स्मॉल एम मास है ये क्या रहा है, जब रस्सी नीचे आ रही है तो ये नीचे आ रहा है, तो इसमें इसकी इक्वेशंस अगर बनाना चाहें तो ये तो हो गया अपने पास में कितना बेटा एम जी, और टेंशन कितना लग रहा है टी, तो ये हो गया M G minus T is equal किसके हो गया, एम ए के हो गया। ये हो गई इसकी फर्स्ट इक्वेशन। चलिए अब क्या हो रहा है, जब ये सिलेंडर देखो रस्सी नीचे जा रही है तो ये सिलेंडर घूम रहा है, तो सिलेंडर घूम रहा है तो इसमें क्या हो रहा है, टॉर्क जनरेट हो रहा है। कितना टॉर्क आ रहा है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी है, आर है। ये इस तरीके से जब इसमें घूम रहा है तो ये टेंशन की वजह से इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी है, आर, और टेंशन कितना है, टी। तो टॉर्क की बात करें तो टॉर्क हो जाएगा बेटा T into R, force into perpendicular distance, और इसका दूसरा फॉर्मूला होता है आई अल्फा। तो यहाँ पे वैल्यू रख दीजिए बेटा, टी आर इज इक्वल हो गया, इसका मास है capital M, R square by two, और अल्फा की जगह क्या लिख सकते हैं, ए अपॉन में आर, क्योंकि ए इज इक्वल किसके होता है, आर अल्फा के होता है। ए इज इक्वल किसके होता है, आर अल्फा के होता है। लीनियर एक्सेलरेशन और ये किसमें है, अपने एंगुलर एक्सेलरेशन में रिलेशन है। चलिए यहाँ से जब देखें तो ये आर से आर कैंसिल आउट हो गया, तो ये वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास में टेंशन की, इसको सोल्व किया तो ये टेंशन की वैल्यू आ गई हमारे पास में एम ए बाई टू, ये capital M A by two आ गया। ये टेंशन की वैल्यू बेटा इस इक्वेशन में पुट कर दीजिए और देखिए क्या आंसर आता है यहाँ पे। देखिए बेटा ध्यान से, तो ये मैंने रखा एम जी माइनस ये कितना हो गया capital M A by two is equal ये हो गया स्मॉल एम ए, ये माइनस का इधर आके किसका हो जाएगा बेटा, प्लस का हो जाएगा। तो ये वैल्यू कितनी आ गई, M plus M by two A के। तो यहाँ पे ये वैल्यू रख लीजिए, तो ये वैल्यू जब अपन सोल्व करते तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास में एम इज इक्वल बेटा इसका एलसीएम लिया तो कितना गया टू, तो ये हो गया small two M plus capital M और ये ए के आ गया। तो I hope अब तो इसका आंसर आपको आ गया होगा। तो जब अपन इसको सोल्व करते हैं तो देखते हैं इसका आंसर कितना आया। यहाँ पे वैल्यू रख के देखिए बेटा, तो ये आंसर आ गया अपने पास में ए का हमें फाइंड करना है, तो ए आ गया two small M G upon में कितना हो गया two small M plus capital M. अब देखिए बेटा इसका कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, चेक कर लीजिए। तो देखिए ध्यान से, अगर ये हम देखें तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, टू एम जी अपॉन में two M plus M, two M G upon में capital M plus two M, तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट होगा। I hope ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। चलिए बात करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन 23 की। क्वेश्चन नंबर 23 हमारे पास में गिवन है।
क्वेश्चन नंबर 23 गिवन हमारे पास में, a solid sphere is rotating about its diameter. कोई सॉलिड स्फीयर है बेटा जो अपने डायमीटर के अराउंड रोटेट कर रहा है। Due to increase in room temperature its volume increase by 0.5%। इसके वॉल्यूम में अगर टेम्परेचर इंक्रीज कर रहे हैं तो वॉल्यूम हो गया, लेंथ हो गई, एरिया हो गया, ये एक्सपेंड होते हैं, तो ये कितना हो रहा है, 0.5% हो रहा है। अब बात करें if no external torque act, इस पे कोई एक्सटर्नल टॉर्क काम नहीं कर रहा, इसका मतलब इसका अपने एंगुलर मोमेंटम है वो कंजर्व है, ठीक है, एक्सटर्नल फोर्स नहीं है, इसका मतलब इसका टॉर्क नहीं लग रहा, तो इसका मतलब एंगुलर मोमेंटम इसका कंजर्व है। The angular speed of sphere, angular speed कितनी होगी, चलिए बेटा देखते हैं। अगर वॉल्यूम की बात की जाए तो वी कितना होता है स्फीयर का, सॉलिड स्फीयर की बात करें तो फोर अपॉन में थ्री पाई आर क्यूब, ये इसका वॉल्यूम हो गया। अगर वॉल्यूम में चेंज देखा जाए तो डेल्टा वी अपॉन में वी कितना आ गया अपने पास में, थ्री डेल्टा आर अपॉन में आर। आई होप ये बात आपको बेटा समझ में आ गई होगी। वॉल्यूम में चेंज दे रखा है 0.5, तो लिख दीजिए बेटा ये हो गया 0.5 इंटू थ्री डेल्टा आर अपॉन में आर। तो अगर अपन डेल्टा आर अपॉन में आर की बात करें तो ये आ गया अपने पास में 0.5 अपॉन में 3, कितना आ गया 0.5 अपॉन में 3 आ गया। चलो ये तो बेटा डेल्टा आर का मान हमने गेन कर लिया, फाइंड कर लिया। अब बात करें टॉर्क यहाँ पे लग नहीं रहा, टॉर्क की वैल्यू जीरो है, तो अपने पास में एंगुलर मोमेंटम कितना होगा, कंजर्व होगा। तो यहाँ पे ये हो गया, सॉरी यहाँ पे किसकी बात करें, नो एक्सटर्नल टॉर्क, तो एंगुलर मोमेंटम कंजर्व होगा, तो ये हो गया I one omega one is equal कितना हो जाएगा आई टू ओमेगा टू के, मतलब मैं लिख सकता हूं आई इनवर्सली प्रोपोर्शनल किसके होता है, ओमेगा के, यानी ओमेगा क्या हो जाएगा इनवर्सली प्रोपोर्शनल आई क्या जाएगा। अब यहाँ पे स्फीयर की बात की जाए तो आई की वैल्यू कितनी होती है स्फीयर के लिए, अगर आई की बात की जाए तो वो हो जाएगा अपने पास में two by five M R square, यानी अगर हम ये कहना चाहें तो आई डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके है, आर स्क्वायर के। तो यहाँ पे ओमेगा की बात करें तो ओमेगा क्या होगा, वन अपॉन आर स्क्वायर पर डिपेंड करेगा। किस पर डिपेंड करेगा बेटा, वन अपॉन आर स्क्वायर पे। यानी <clears throat> अगर हम एक बात कहें कि अगर रेडियस इंक्रीज होती है तो ओमेगा का मान क्या होगा बेटा, डिक्रीज होगा, बट वॉल्यूम का मान क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। तो यहाँ पे इसी बात को अपन देखते हैं कि यहाँ पे आर स्क्वायर है तो इसमें जो चेंज रिलेशन है वो हो गया डेल ओमेगा अपॉन में ओमेगा, यानी और ये कितना हो गया टू डेल्टा आर अपॉन में आर। चाहे तो अपन यहाँ पे नेगेटिव साइन भी यूज कर सकते हैं जो ये बताएगा कि यहाँ पे कमी आ रही है। जब आर का मान इंक्रीज होगा तो ओमेगा का मान क्या होगा, डिक्रीज होगा। नेगेटिव साइन अगर अपन यूज करते हैं तो ये वैल्यू आ गई बेटा टू इंटू ये कितना है 0.5 अपॉन में थ्री, जीरो पॉइंट फाइव से टू गया तो ये बच गया बेटा अपने पास में कितना वन अपॉन थ्री। तो अगर इसमें इस क्वेश्चन में बात की जाए तो ये कितना होगा, decrease by nearly one upon में थ्री परसेंट, क्योंकि आर अपने पास में इंक्रीज हो रहा है। ऑलरेडी हमें क्वेश्चन में बोल रखा है कि इसमें due to increase in room temperature volume भी इंक्रीज हो रहा है, वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है तो रेडियस इंक्रीज हो रही है, बट रेडियस इंक्रीज हो गए तो ओमेगा क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। तो ओमेगा यहाँ पे क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा अपने पास में second option correct. I hope ये बात आपको समझ में आ गई होगी। चलिए बेटा बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 24 की।
तो क्वेश्चन नंबर 24 हमारे पास में गिवन है, velocity of centre of smaller cylinder is v। इसकी बेटा एक देखो दो सिलेंडर दे रखे बेटा, एक सिलेंडर बड़ा है जिसकी रेडियस टू are है और एक सिलेंडर छोटा है जिसकी रेडियस कितनी है अपने पास में, रेडियस are है। और ये जो स्मॉल सिलेंडर है बेटा ये we velocity से मूव कर रहा है। चलिए, और ये दोनों पे एक रोड रखी है, मतलब ये हाँ, हम ये बोल सकते हैं रोड की वेलोसिटी सेम रहेगी, दोनों सिलेंडर के मूव होने पर भी रोड की वेलोसिटी सेम रहेगी। चलिए बेटा ये बात तो समझ में आ गई। अब बात करते हैं लार्ज सिलेंडर की वेलोसिटी कितनी होगी। अगर इसकी वेलोसिटी v है तो हमें बताना है इसकी वेलोसिटी कितनी होगी। चेक करते हैं, हमें पता है बेटा सेंटर ऑफ मास के हम अगर रोटेशनल मोशन में पढ़ते हैं तो हमें एक कॉन्सेप्ट पता है कि अगर हम इसकी बात करें, अगर सेंटर यहाँ पे सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी v है तो हाईएस्ट पॉइंट की वेलोसिटी कितनी होती है, टू we होती है। इसका मतलब हम बोल सकते हैं जो रोड की जो स्पीड होगी वो कितनी होगी, टू we होगी। तो इस पॉइंट पे भी रोड की स्पीड कितनी होगी, टू we होगी। इस पॉइंट पे टू we है तो इस पे भी टू we होगी। और यही कॉन्सेप्ट अब अगर दोबारा लगा दें तो अब इससे क्या होगा, अगर यहाँ पे टू we है तो ये क्या होगा, आधा होगा, तो we dash की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वी हो जाएगी। तो ऑप्शन अपने पास कौन सा करेक्ट हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा, क्योंकि हमें पता है हाईएस्ट पॉइंट की स्पीड सेंटर ऑफ मास की स्पीड से डबल होती है। तो अगर ये स्पीड v है तो ये टू we होगी, तो ऐसे ये v है तो ये तो सेम रहेगा, तो इसलिए ये वैल्यू कितनी हो जाएगी अपने पास में, v ही हो जाएगी। I hope ये बात आपको समझ में आ गई होगी। चलिए बेटा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में गिवन है, इसमें 24 में अपना कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया, 24 में सेकंड टू ऑप्शन करेक्ट हो गया। चलिए बेटा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। 25, क्वेश्चन नंबर 25, क्वेश्चन नंबर 25 हमें सेंटर ऑफ मास पे गिवन है बेटा। क्वेश्चन ये है, two bodies of mass 5 KG and 1 KG are moving. अपने पास में 5 केजी और कितना है 1 केजी का कोई दो मास पार्टिकल है जिनकी वेलोसिटी इतनी इतनी दे रखी है, है ना। The velocity of the centre of mass कितना होगा, तो सिंपल बेटा कॉन्सेप्ट लगा दीजिए। तो सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी की बात करें तो कितना हो जाएगा, M one V one plus M two V two upon में कितना हो जाएगा अपने पास में, M one plus M two. I hope अब तो इसमें कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, सिंपली वैल्यू रख दीजिए, कैलकुलेट कर लीजिए, आंसर आ जाएगा। तो ये हो गया 5, ये वैल्यू अगर अपन इसमें रखते हैं तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, two I minus seven J plus three K plus M two की बात करें तो एम टू कितना हो गया अपने पास में, 1 हो गया। और वेलोसिटी की बात करें तो ये आ गई अपने पास में, इसकी वेलोसिटी दे रखी है 1 के जी की, माइनस टेन आई प्लस ये कितना हो गया थर्टी फाइव जे, ये हो गया अपने पास में थर्टी फाइव जे, और ये कितना है माइनस का थ्री के, ये हो गया अपने पास में माइनस का थ्री के। अपॉन में टोटल मास कितना हो गया 5 और 1 कितना हो गया 6 हो गया। अब तो बेटा एक सिंपल सी वैल्यूज है, इसको आप कैलकुलेट करके आंसर देख सकते हो कितना आंसर आएगा। सिंपल सोल्व कर लीजिए और निकाल लीजिए इसका आंसर कितना आना है। तो यहाँ पे कैलकुलेट कर लीजिए। तो यहाँ पे जब सोल्व करोगे बेटा तो ये 5 और ये 10 हो रहा है, ये कैंसिल आउट हो जाएगा। 5 और ये, ये प्लस में है तो ये भी कैंसिल आउट हो जाएगा, मतलब आंसर किसमें बचेगा, ये देखो ये कितना हो गया फिफ्टीन के हो गया और ये थ्री के हो गया। 15 और 3 देखा तो ये कितना आ गया अपने पास में ट्वेल्व के आ गया।
अपॉन में कितना हो गया सिक्स, मतलब सोल्व किया तो कितना आ गया टू के आ गया, मतलब के डायरेक्शन में होगा। तो आप बता सकते हो इसका आंसर क्या होगा, अलोंग जेड एक्सिस होगा। आई होप एक सिंपल सा क्वेश्चन था जो आपने सोल्व कर लिया होगा। चलिए बात करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन नंबर 26 हमारे पास में गिवन है बेटा, a thin circular ring of mass M, एक सर्कुलर रिंग है जिसका मास कितना है एम है, तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होता है, अगर रिंग उसके सेंटर से पास हो रही है तो एम आर स्क्वायर होता है। चलिए ठीक है बेटा, यहाँ पे कैपिटल और इसकी रेडियस कितनी है, कैपिटल आर है। रोटेटिंग अबाउट इट्स एक्सिस, ये अपनी एक्स के अबाउट क्या कर रही है, रोटेट कर रही है। ये रिंग है और ये अपनी एक्स के अबाउट क्या कर रही है, रोटेट कर रही है ओमेगा से, तो इसका आई कितना आ गया, एम आर स्क्वायर। चलिए ठीक है, आगे बात करते हैं बेटा, two block each of mass M are attach, इससे दो ब्लॉक आपने अटैच कर दिया अपोजिट एंड ऑफ डायमीटर, इसके डायमीटर पे आपने क्या कर दिया बेटा, दो मास, एक मास यहां लगा दिया और एक मास यहां लगा दिया, ठीक है। इसका मास स्मॉल एम है और इसका मास कितना है, स्मॉल एम है, और खुद का मास यहाँ पे क्या दे रखा है अपने पास में, कैपिटल एम, रिंग का मास कैपिटल एम है। चलिए ठीक है बेटा, अब बोल रहा है कि the angular speed of ring, इनको धीरे धीरे यहाँ पे अटैच किया गया, two block each of mass M are attach attach to the opposite end of a diameter ring, the angular speed of ring, हमें यहाँ पे इसके विपरीत सिरों पर जोड़ा गया ब्लॉक को बोले क्या है ना, तो हमें बताना है इसकी स्पीड कितनी होगी। तो यहाँ पे कोई, यहाँ पे अपन कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगा रहे हैं, इसका मतलब हम बोल सकते हैं कि इसका जो अपने पास में क्या होगा, एंगुलर मोमेंटम होगा वो कंजर्व रहेगा। तो लगाइए बेटा एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन, क्योंकि यहाँ पे कोई एक्सटर्नल फोर्स की बात नहीं की गई है, तो एक्सटर्नल फोर्स नहीं मानेंगे तो अपने पास में एंगुलर मोमेंटम कंजर्व हो जाएगा। तो कितना हो गया, I one omega one is equal I two omega two हो गया। आई वन की बात करें तो ये हो गया capital M R square into ये स्पीड हो गया इसकी ओमेगा। अब बात करें तो ये कितना आ गया, capital M R square plus, देखो ये पॉइंट कितनी डिस्टेंस, इससे डिस्टेंस कितनी है, आर है, तो इस पॉइंट के लिए कितना हो गया, एक ब्लॉक के लिए एम आर स्क्वायर, दूसरे ब्लॉक के लिए भी एम आर स्क्वायर, तो टोटल हो गया टू एम आर स्क्वायर, क्योंकि दो ब्लॉक रखे ना अपोजिट एंड पे, एक यहां रखा है और एक यहां रखा है, ये डिस्टेंस आर है, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना हो गया, small M R square plus small M R square, तो ये हो जाएगा अपने पास में two small M R square, और एंगुलर स्पीड होगी ओमेगा डैश, तो ओमेगा डैश को कैलकुलेट कर लीजिए, तो ओमेगा डैश की वैल्यू आ गई बेटा अपने पास में एम ओमेगा अपॉन में कितना हो जाएगा ये capital M plus two M. I hope ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो अगर इसके ऑप्शंस की बात करें तो यहाँ पे ऑप्शंस देखते हैं तो कौन सा हो जाएगा, M M plus two M, तो इसका अपने पास में थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। आई होप ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। चलिए बात करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर 27। देखिए ध्यान से, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी या ट्वेंटी सेवन की बात करें तो थ्री सॉलिड स्फीयर, ये बेटा सारे के सारे क्या है, सॉलिड स्फीयर है, ध्यान रखना बेटा, ये सॉलिड स्फीयर बात कर रहा है। तो सॉलिड स्फीयर का मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होता है एक्सिस के अराउंड, ये हो गया अपने पास में two by five M R square, ये तो एक्सिस के अराउंड हो गया। चलिए आगे देखते हैं। Arrange as shown in figure the moment of inertia of system, system का मोमेंट ऑफ इनर्शिया, तो ये तो बेटा कहां से पास हो रही है ये एक्सिस, तो इसके सेंटर से हो रही है, बट ये इसकी टेंजेंट है, यानी इसके यहाँ पे टच करती हुई जा रही है, तो ये कितनी डिस्टेंस होगी आर, और ये डिस्टेंस भी कितनी होगी आर। तो सिंपल पता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालने की हमें थ्योरम लगा देनी है, तो आई कितना आ जाएगा, I C M plus M D square, इस ब्लॉक के लिए टू के लिए और थ्री के लिए। तो देखिए ध्यान से आई की वैल्यू कितनी आ गई, एम सॉरी ये वैल्यू रख दीजिए बेटा two by five M R square, two by five M R square plus M R square, तो टोटल कितना हो गया seven by five M R square. ये इस ब्लॉक के लिए आ गया और इतना इस ब्लॉक के लिए आ गया, तो टोटल कितना हो जाएगा, टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा पहले ब्लॉक के लिए two by five M R square plus दूसरे ब्लॉक के लिए seven by five M R square और तीसरे ब्लॉक के लिए भी कितना आ जाएगा seven by five M R square. Total जब सोल्व करते हैं तो ये आ गया बेटा सेवन सेवन फोर्टीन फोर्टीन टू कितना हो गया सिक्सटीन, तो ये आ गया सिक्सटीन अपॉन में फाइव एम आर स्क्वायर। तो ऑप्शन नंबर अपने पास में कौन सा करेक्ट होगा बेटा, सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा। I hope ये बात आपको समझ में आ गई होगी। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट। यहाँ पे question number twenty eight, a thin wire of length L and mass M is bend in form of a semi circle. इसको एक सेमी सर्कल बनाया गया बेटा। Its moment of inertia about an axis joining its free end will be, कितना होगा, मोमेंट ऑफ इनर्शिया की बात की गई है। तो एक वा, वायर है बेटा, वायर से अगर मान लीजिए आप रिंग बनाते हो और रिंग के अगर एक्सिस से पास होता है तो कितना हो जाएगा moment of inertia, M R square हो जाएगा। अगर इसके डायमीटर के अलोंग पास होता है तो कितना हो जाएगा, I is equal M R square by two हो जाएगा। चलिए ठीक है, ये तो हो गया अपने पास में रिंग के लिए बात कर ली हमने, ये पूरी रिंग पर हमने इसे एक सेमी सर्कुलर रिंग बनाई है बट इसका मास एम है, सेमी सर्कुलर रिंग बनाई है बट उसका मास कितना है अपने पास में एम ये इस वायर से, तो हमें बताना है इसका कितना हो जाएगा। तो अगर यहाँ पे बात करें तो इसकी लेंथ कितनी थी एल, सेमी सर्कुलर रिंग की बात करें तो इसकी सरकमफ्रेंस कितनी हो जाएगी पाई आर हाफ हो जाएगी, तो आर की जगह हम यूज कर सकते हैं एल अपॉन में पाई। ये तो हमें समझ में आ गया, ये वैल्यू, ये तो हो गया हमारे पास में आर। अब अब रिंग की बात करें तो ये अगर हम देखो नॉर्मली ये एम मास की है, इसको इधर थोड़ा सा लेके जाएं तो हम देखें कि अगर ये कितना हो गया अपने पास में, ये मास एम बाई टू हो गया, ये मास एम बाई टू हो गया, और रिंग के लिए होता कितना है, अगर यहाँ पे बात करें तो M by sorry M R square by two होता है। सेम उसी कॉन्सेप्ट को अपन यहाँ पे लगा के देखें तो इसका मास कितना दे रखा है हमारे पास में, एम दे रखा है, तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना हो जाएगा, इसका गिवन का अपने पास में मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ गया I is equal M R square by two. R की जगह में वैल्यू रखनी है एल अपॉन में पाई, तो आई बराबर कितना आ जाएगा अपने पास में एम अपॉन में टू, आर की जगह आ गया एल अपॉन में पाई का होल स्क्वायर, तो एम एल स्क्वायर अपॉन में two pi square. Option number fourth अपना इसका करेक्ट हो जाएगा। मान के चलिए कि यहाँ पे ये ऐसे समझिए बेटा कि ये वायर था, वायर से आपने रिंग बनाई, तो अब यहाँ पे रिंग को अपन ऐसे फोल्ड करके रख रखिए। मान लीजिए इस रिंग का मान के चलते कितना होता है एम आर स्क्वायर, अगर ऐसे पास हो रही है तो इसका एम आर स्क्वायर होता है, ठीक है, M R square by two होता है। बट मैंने इसी को उठा के ऐसे रख दिया थोड़ा सा, अब इसका निकाल रहा हूं तो ये मास देखो M by two, M by two था, अब इसको ऐसे रख दिया तो एम हो गया। इसी को अपने को कैलकुलेट करना है, ये मास एम है, इसको अगर आप डिवाइड कर दोगे तो इधर M by two, M by two पर इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया चेंज नहीं होगा। इस केस में पहले अगर मान लीजिए कि एक ये पार्ट है, तो पहला पार्ट मान लीजिए ये है, इसके सेम भी दूसरा पार्ट में रख दूं तो वो मोमेंट ऑफ इनर्शिया उतना ही रहेगा। तो ऐसे अगर मान के करें वायर को सेमी सर्कुलर रिंग में तो इसका कितना हो जाएगा एम एल स्क्वायर अपॉन में टू पाई स्क्वायर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट होगा। चलिए बेटा बात करते हैं क्वेश्चन नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर 29 की। 29 एक इक्वेशन दे रखी है हमें, I is equal I G plus M D square, the graph between I और D। I और D के लिए हमें ग्राफ देखना क्या होगा, ध्यान से देखिए इक्वेशन है बेटा, I is equal, I is equal कितना हो गया I G plus M D square. तो यहां से देखिए तो ये इक्वेशन किसकी हो रही है, y is equal M X plus C की, क्योंकि D में बनाना है तो ये तो हो गया C और ये अपने पास में कितना हो गया एम एक्स हो गया। तो ये इक्वेशन आ गई y is equal M X plus C, oh sorry M X plus C की डी स्क्वायर नहीं है ना बेटा, तो यहाँ पे ये इक्वेशन नहीं लगा सकते। अगर डी स्क्वायर में पूछा गया तब तो स्ट्रेट लाइन बन जाएगी, बट ये स्ट्रेट डी में पूछ रहा है, डी स्क्वायर में नहीं पूछ रहा है, डी में पूछ रहा है। डी स्क्वायर में पूछा जाता तो ये स्ट्रेट लाइन हो जाती। अगर हम बात करते हैं आई और डी स्क्वायर में ग्राफ पूछता तो ये स्ट्रेट लाइन हो जाती जो कहीं ऊपर से पास होती, बट यहाँ पे डी स्क्वायर में पूछ रहा है तो हमें पता है बेटा अगर y डायरेक्टली प्रोपोर्शनल अगर x स्क्वायर के है तो वो क्या शो करता है, पैराबोला शो करता है, तो इसका पैराबोला बनेगा। बट यहाँ पे कोई वैल्यू और भी दे रखी है तो हम अगर बात करें y is equal हमें दे रखा है ax, ये वैल्यू दे रखी है कुछ a plus b x square, तो ये a डिस्टेंस ऊपर से पास हो जाएगा तो ये हो जाएगा अपने पास में थर्ड, तो y is equal ये आ गया अपने पास में इक्वेशन से कंपेयर कर दीजिए तो ये हो गई अपने पास में ig plus M D square, तो इसका पैराबोला अपने पास में थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा। I hope ये बात आपको समझ में आ गई होगी। चलिए बेटा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी की। क्वेश्चन नंबर थर्टी, थर्टी अपने पास में गिवन है ए स्क्वायर प्लेट, एक तो स्क्वायर प्लेट है और दूसरा हमें दे रखा है सर्कुलर डिस्क, ये अपने पास में डिस्क है। Diameter D are placed touching each other, इन दोनों के डायमीटर को ये टच करता हुआ रखा गया है, ये एक्सिस रखी गई है कोई। In both the plate are made up तो सेम मटेरियल, सेम मटेरियल से बनाई गई है, इसका मतलब ये कहना चाह रहा है दोनों का डेंसिटी सेम है। The centre of mass of the composite plate relative to the point A, इस यहाँ पे बात कर रहे हैं बेटा composite plate relative to the point O, इस ओ पॉइंट के अराउंड हमें सेंटर ऑफ मास की बात करनी है, कितना होगा। तो सिंपल सी बात है बेटा, अगर हमने इस पे देखा है तो ये डिस्टेंस अपने पास में कैसी होगी, पॉजिटिव होगी, और ये डिस्टेंस कैसी होगी, नेगेटिव होगी। अगर इसकी बात करें तो ये डी डिस्टेंस का है तो ये डिस्टेंस होगी डी बाई टू, और ये भी कितनी होगी, डी बाई टू यहाँ पे, और ये सेंटर ऑफ मास यहाँ पे, तो दोनों के लिए सेंटर ऑफ मास लगाना है। सिंपल सा क्वेश्चन है, ट्राई कर सकते हैं। देखिए बेटा इसका आंसर कितना आएगा। वॉल्यूम की बात करें तो ये डिस्क है, डिस्क का वॉल्यूम कितना हो जाएगा अपने पास में, एरिया हो गया पाई, और डिस्टेंस अपने पास में कितनी, यहाँ पे हमें बात कर रखा है डायमीटर डी दे रखा है, तो डिस्टेंस हो जाएगा, रेडियस हो जाएगी डी बाई टू का स्क्वायर। एरिया की बात कर ली हमने यहाँ पे, है ना, और, और कुछ दे रखा है edge length D and circle, circular disc of diameter D place touching each other the mid point of edge. तो मिड पॉइंट ऑफ एज पे हमें फाइंड करना कितना होगा, तो एरिया की टर्म में ही सोल्व कर लेते हैं बेटा, हम डेंसिटी की टर्म में न लगा के एरिया की टर्म में लगाते हैं और कैलकुलेट कर लेते हैं आंसर कितना आएगा। चलिए देखते हैं ध्यान से, सेंटर ऑफ मास के कॉन्सेप्ट से समझते हैं। तो सेंटर ऑफ मास का कॉन्सेप्ट हो जाएगा एक्ससीएम इज इक्वल, अपने पास में एक तो मास की टर्म में होता है M one X one plus M two X two upon में कितना हो जाएगा M one plus M two हो जाएगा। बट यहाँ पे एरिया की बात करें तो एरिया से भी सोल्व कर सकते हैं, तो ये हो जाएगा अपने पास में A one X one plus ये कितना हो जाएगा A two X two upon में कितना हो जाएगा A one plus A two हो जाएगा। तो पहले स्क्वायर प्लेट की बात करें तो इसका एरिया कितना हो जाएगा अपने पास में, यहाँ पे देखिए ध्यान से, स्क्वायर प्लेट की distance the edge of length D, इसकी बेटा डिस्टेंस डी दे रखी है यहाँ पे, एंड सर्कुलर इसका डायमीटर डी दे रखा है, कोई बात नहीं। तो एरिया बात करें तो डिस्क का एरिया, ये अपने प्लेट का एरिया कितना हो जाएगा, प्लेट का एरिया हो जाएगा अपने पास में डी स्क्वायर इंटू इसकी डिस्टेंस कितनी हो जाएगी माइनस का डी बाई टू, ये अपने पास में यहाँ पे रखी है माइनस डी बाई टू पे, और इसका सेंटर ऑफ मास यहाँ पे प्लस, ये अपने पास में इसका कितना हो गया पाई, डायमीटर कितना है डी है तो रेडियस कितनी होगी half pi D square into इसकी पोजीशन कितनी है ये डी बाई टू है, ये प्लस है और ये यहाँ पे क्या दे रखा है माइनस दे रखा है, अपॉन में इसका एरिया कितना हो जाएगा पाई, या ये लिख दीजिए बेटा डी बाई टू का स्क्वायर और ये हो गया प्लस डी स्क्वायर। कैलकुलेट कर लीजिए, आंसर आ जाएगा सिंपली। देखिए बेटा ध्यान से क्या आंसर आता है, जब अपन इसको सोल्व करते हैं तो ये आ गया अपने पास में डी स्क्वायर, ये बाई टू हो गया और ये डी स्क्वायर बाई फोर हो गया, यहाँ पे एट हो गया। सिंपल कैलकुलेशन करनी है बेटा, I hope अब तो आप आसानी से इसका आंसर बता सकते हो, जो भी इसका आंसर आना है सिंपल है। तो यहाँ पे बात करें तो ये आ गया माइनस का वन बाई टू, और यहाँ पे बात करें तो ये आ गया अपने पास में प्लस पाई अपॉन में एट।
ये स्क्वायर हो गया फोर और ये हो गया एट। ऐसे ही बात करें तो ये आ गया अपने पास में पाई अपॉन में फोर प्लस वन आ गया। एलसीएम ले लीजिए बेटा, कैलकुलेट कर लीजिए, तो I hope इससे आपका आंसर आ जाएगा। तो इससे जब सोल्व करते हो तो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पे सिंपली जब इसके ऑप्शंस की बात करें तो यहाँ पे देखो बेटा पाई अपॉन में एट और माइनस वन बाई टू, ये पाई अपॉन में फोर और प्लस वन, तो इसको देखते ही अपने को समझ में आ रहा है इसका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा। अगर मैं फोर एलसीएम लेके यहाँ पे यूज करूं इसको तो यहाँ पे ये हो गया पाई प्लस फोर, नीचे तो हो गया अपने पास में पाई प्लस फोर। चलिए ठीक है बेटा, और यहाँ पे इसकी वैल्यू रख के देखें, यहाँ पे से फोर तो ये हो जाएगा टू, तो यहाँ पे अपने पास में यहाँ पे फोर कॉमन ले लीजिए, ये एट कॉमन ले लीजिए, तो ये आंसर आ जाएगा अपने पास में ऑप्शन नंबर फोर। थर्टीन में अगर बात करें, थर्टीन की कैलकुलेशन को अगर अपन देखें तो थर्टीन में आंसर नंबर हो जाएगा अपने पास में फोर ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए ध्यान से, एक्स एक्स के अनुदिश ये पाई माइनस फोर अपॉन में pi plus four D by two, तो इसका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा और एक्स एक्सिस के अलोंग रहेगा। ये कैलकुलेशन देखने बेटा, सिंपल कैलकुलेशन है, चेक कर लीजिए आपका आंसर आ जाएगा। तो I hope ये सिंपल से कैलकुलेशन आप करके बता सकते हो कैसा आंसर आने वाला है। चलिए बात करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन, अपने थर्टी क्वेश्चन कंप्लीट हो गए, अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Question number thirty one, question number thirty one हमें गिवन है बेटा, three uniform and thin rod each of mass M and length L are placed along the three coordinate axis of one of end. यानी ये अपने बेटा कोऑर्डिनेट एक्सिस है और रोड ऐसे रखी गई है, एक रोड ऐसे रख दी, दूसरी रोड ऐसे रख दी और तीसरी रोड ऐसे रख दी। ये मैंने मार्कर लिख रखा होगा, आपको समझ में आ रहा होगा, तीसरी रोड ऐसे रखी गई है और फिर इनको रोटेट करवाया जा रहा है। The moment of inertia of system about x axis, x axis के अबाउट ये अपना एक्स एक्सिस हो गया, इसके अबाउट इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया देख रहा है, अगर इससे घुमाया जाए तो बेटा जो एक्स एक्सिस पे होगी वो रोड तो घूमेगी नहीं, इसका मतलब वाई एक्सिस और जेड एक्सिस की वजह से इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा। तो अपने पास में total moment of inertia rod के एक सेंटर से बात की जाए, रोड के एक पॉइंट से बात की जाए तो कितना होता है, M L square by three plus Z axis की बात करें तो भी कितना हो जाएगा, M L square by three, और एक्स एक्सिस पे खुद पे कितना हो गया जीरो, क्योंकि वो तो घूम ही नहीं रहा। तो I is equal कितना आ गया, इसको सोल्व किया तो two M L square upon में थ्री। I hope इसका आंसर आपको समझ में आ गया, ऑप्शन सेकंड इसका करेक्ट होगा। चलिए बेटा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, question number thirty two. Question number thirty two हमें गिवन है, two wheels are connected by a belt, दो व्हील है बेटा जो एक बेल्ट से कनेक्ट है। The radius of large wheel is three times that of smaller one. मतलब ऐसी कंडीशन हमें दे रखी है, ये कोई बड़ा व्हील है और ये कोई छोटा व्हील है, और ये अपने पास में हमने इसको कोई एक बेल्ट लगा के इनको बांध रखा है ऐसे। इसकी रेडियस कितनी है, थ्री are है, और इसकी रेडियस कितनी है बेटा अपने पास में आर है।
ठीक है, what is the ratio of rotational inertia of larger wheel to the smaller wheel when wheel have same angular momentum. दोनों का एंगुलर मोमेंटम भी सेम है, तो एंगुलर मोमेंटम की बात करें तो एंगुलर मोमेंटम कितना हो गया अपने में, यहाँ पे एल की बात करें तो इसका हो गया I one omega one और इसका हो गया अपने पास में आई टू ओमेगा टू, और ये दोनों के लिए सेम है। अगर बेटा एक सेम बेल्ट से इनको घुमाया जा रहा है तो हम ये बोल सकते हैं दोनों की स्पीड भी क्या होगी, सेम होगी। We one किसके इक्वल होगा, we to के इक्वल होगा। अगर इसकी अगर बात करें तो इसकी ओमेगा है, ओमेगा वन है, तो इसकी एंगुलर स्पीड कितनी होगी, ओमेगा टू होगी। तो वी की जगह अपन क्या लिख सकते हैं, omega one R one is equal कितना हो गया, ओमेगा टू are to. तो ओमेगा वन अपॉन में ओमेगा टू का रेशियो कितना आ गया, ये आ गया बेटा are two upon में आर वन, तो ये रेशियो तो हो गया अपने पास में थ्री के इक्वल। Are to कितना है, थ्री are है, और ये कितना है, आर है, तो ये वैल्यू तो आ गई अपने पास में थ्री के इक्वल। चलिए ठीक है बेटा, अब बात करना है इनके लार्जर और स्मॉलर के मोमेंट ऑफ इनर्शिया की, तो हमें निकालना है आई टू अपॉन में I one की वैल्यू। आई टू अपॉन में I one क्या हो जाएगा, ओमेगा वन अपॉन में ओमेगा टू, ओमेगा वन और ओमेगा टू की वैल्यू कितनी है ऑलरेडी थ्री गिवन है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट अपना करेक्ट हो जाएगा। I hope ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। चलिए बात करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की। चलिए बेटा बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट 33 की। देखिए 33 क्वेश्चन हमें गिवन है, angular momentum and linear momentum of a particle are I plus two J minus three K, and ये वैल्यू दे रखी है two I plus alpha J plus two K. तो आपको बताना है अल्फा की वैल्यू कितनी होगी। तो हमें पता है एल की वैल्यू जब अपन लिखते हैं बेटा तो हमें पता है एल इज इक्वल किसके होता है, आर क्रॉस पी के होता है। इसका मतलब हम कह सकते हैं एल और जो पी होता है वो एक दूसरे के क्या होता है, परपेंडिकुलर होते हैं, और आर भी वैसे ही होता है, परपेंडिकुलर होता है। तो यहाँ पे अगर अपन देखें एल और पी के लिए देखें तो ये दोनों क्या होंगे, एल और पी की बात करें अगर ये परपेंडिकुलर है तो इनका डॉट प्रोडक्ट किसके इक्वल होगा, जीरो के इक्वल होगा। परपेंडिकुलर की कंडीशन हम यही तो पढ़ते हैं कि अगर इनका डॉट प्रोडक्ट किसके इक्वल हो जाए, ए डॉट बी अगर परपेंडिकुलर है तो डॉट प्रोडक्ट होगा जीरो के बराबर। चेक कर लीजिए बेटा दोनों का डॉट प्रोडक्ट और कैलकुलेट कीजिए कितना आएगा। तो आई और इसकी बात करें तो ये हो गया टू, अल्फा के साथ में बात करें तो ये कितना हो गया टू अल्फा, और टू को थ्री से किया तो हमने देखा ये कितना आ गया माइनस का सिक्स is equal zero. तो ये आ गया अपने पास में टू अल्फा is equal four, तो अल्फा बराबर किसके आ गया टू के, तो अल्फा की वैल्यू कितनी होगी हमारे पास यहाँ पे टू। तो इसमें थर्टी थ्री में अगर अपन बात करें तो थर्टी थ्री क्वेश्चन की अगर अपन बात करें तो ऑप्शन हो जाएगा अपने पास में सेकंड करेक्ट। I hope ये सिंपल क्वेश्चन है जो आपको समझ में आ गया होगा। अगर अपने पास में मोमेंटम और ये बात करें तो परपेंडिकुलर है, और परपेंडिकुलर है तो डॉट प्रोडक्ट कितना होगा, जीरो होगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की।
हमारे पास में नेक्स्ट क्वेश्चन गिवन है, ए अपने पास में फोर्स की वैल्यू गिवन है alpha I plus three J plus six K, और आर की पोजीशन वेक्टर गिवन है बेटा two I minus six J minus twelve K. Value of alpha for which angular momentum about origin is conserve. देखिए बेटा एंगुलर मोमेंटम कंजर्व है तो हमें सीधा सा पता है कि टॉर्क की वैल्यू कितनी होगी, जीरो होगी। टॉर्क क्या होता है, तो टॉर्क की बात करें तो टॉर्क होगा अपने पास में, टॉर्क इज इक्वल हो जाएगा आर क्रॉस एफ, और ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, कंजर्व है तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो। तो हमें क्या करना है, आर और एफ का क्रॉस प्रोडक्ट निकालकर उसको जीरो के बराबर कर देना है। तो I hope आपका आंसर आप आसानी से इसका गेन कर लोगे। तो ये हो जाएगा आई जे के, और ये वैल्यू देख लीजिए कितनी है, टू माइनस सिक्स, और ये हो गया माइनस का ट्वेल्व, ठीक है बेटा। और अल्फा की वैल्यू कितनी आ जाएगी अपने पास में, ये दे रखा है अल्फा, ये दे रखा है थ्री और ये दे रखा है सिक्स। इसका वैल्यू निकाल के किसके इक्वल करना है, जीरो के इक्वल करना है। जैसे ही आप वैल्यू रखोगे इसका आंसर आ जाएगा। तो जब अपन इसको सोल्व करेंगे तो थर्टी फोर, थर्टी फोर का आंसर अपने पास में कौन सा हो जाएगा, वन। फर्स्ट ऑप्शन अपने पास में क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। कैलकुलेट करके देख लीजिए बेटा, सिंपल सी वैल्यू है, कैलकुलेट कर लीजिए, आंसर आपका आसानी से आ जाएगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास में गिवन है, ये थर्टी फोर था। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव की। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है कि इस तरीके का कोई अपने पास में स्पेयर है। हम बात करें which of the following points is likely position of centre of mass of the system shown. ये कोई सिस्टम दे रखा है जिसमें ए बी सी डी कोई चार पॉइंट है। अगर इसमें बात करें कि सेंटर ऑफ मास कहां होगा, तो हमने बेटा सेंटर ऑफ मास का कॉन्सेप्ट पढ़ा था कि सेंटर ऑफ मास की जो पोजीशन होती है इसके लिए हमने देखा था M one R one is equal किसके होता है, एम टू are to के होता है। अगर एम क्या हो गया, इनवर्सली प्रोपोर्शनल आर के हो गया, यानी सेंटर ऑफ मास के लिए क्या होता है, अगर अपने पास में हेवी मास है उसकी साइड सेंटर ऑफ मास क्या हो जाता है, शिफ्ट हो जाता है। तो एक पार्टिकल लाइट है और एक पार्टिकल हेवी है, तो सेंटर ऑफ मास किधर होगा, हेवी पार्टिकल की साइड में होगा। तो अगर इस सिस्टम की बात की जाए तो अपने पास में कौन सा होगा, बी सिस्टम की तरफ सेंटर ऑफ मास है, क्योंकि ये तो बहुत ज्यादा दूर हो गया। तो यहाँ पे अपने देखें तो सी की, तो अपने पास में कौन सा system, C, option third correct हो जाएगा। सी के लिए सेंटर ऑफ मास की पोजीशन प्रेजेंट होगी। चलिए बेटा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहाँ पे जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमें गिवन है थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स को देखिए क्या है, अच्छा क्वेश्चन है बेटा। If the earth suddenly shrink such that its radius reduce to half of its present value, अगर इसकी वैल्यू क्या हो जाती है, प्रेजेंट वैल्यू से हाफ हो जाए, रेडियस क्या हो जाए, प्रेजेंट वैल्यू से हाफ हो जाए, then the period of day is reduce, तो पीरियड कितना हो जाएगा। चलिए कोई टॉर्क की बात नहीं कर रही, कर रखा, तो हम क्या मान सकते हैं, इसका एंगुलर मोमेंटम क्या है, कंजर्व है। एंगुलर मोमेंटम की बात करें तो कंडीशंस क्या हो जाएंगे अपने पास में, I one omega one is equal किसके हो जाएगा, आई टू ओमेगा टू क्या हो जाएगा।
अगर I one I to की बात करें तो I one omega की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टू पाई अपॉन में टी वन हो जाएगा। और यहाँ पे आई टू की बात करें तो ये कितना हो जाएगा, टू पाई अपॉन में टी टू हो जाएगा। तो अगर यहाँ से अपन देखें I one I to का अगर रेशियो I one upon में आई टू, ये कितना हो जाएगा अपने पास में, टी वन अपॉन में टी टू हो जाएगा। I one पहले रेडियस कितनी है बेटा इसकी, अर्थ क्या एक सॉलिड स्फीयर है, सॉलिड स्फीयर है तो इसकी रेडियस आर गिवन है हमारे पास में, तो ये हो जाएगा अपने पास में two by five M R square. अभी आपने इसको चेंज कर दिया और रेडियस को कितना कर दिया, हाथ आधा कर दिया, हाफ कर दिया, तो ये आ गया अपने पास में two by five M R by two का स्क्वायर is equal हो जाएगा टी वन अपॉन में टी टू। इसको जब सोल्व करते हैं तो ये कितना हो गया, कट गया बेटा, वो आ गया फोर, वन अपॉन में टू का होल स्क्वायर फोर, फोर चला गया ऊपर, तो ये आ गया टी वन अपॉन में T two. T one upon में टी टू की बात करें तो टी टू की वैल्यू कितनी आ गई, यहां से देखें तो टी टू ये आ गया अपने पास में, टी टू is equal आ गया टी वन अपॉन में फोर। टी वन कितना होता है अपने पास में अर्थ के लिए ट्वेंटी फोर अपॉन में फोर मतलब सिक्स आवर। तो अब ये सिक्स आवर हो जाएगा तो कितना रिड्यूस हुआ, अगर देखें तो अवधि कितनी कम हो जाएगी, तो ट्वेंटी फोर में से सिक्स को माइनस कर दो तो ये हो गया अपने पास में कितना एटीन। तो इसका आंसर कौन सा आ जाएगा अपने पास में, सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा, आंसर कितना आ जाएगा एटीन आ जाएगा। तो अब कितना कम हो गया, एटीन आवर कम हो गए, पहले ट्वेंटी फोर थे अब सिक्स बच गए तो एटीन आवर कम हो गए। I hope ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। चलिए बात करते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन की। हमारे पास यहाँ पे question number thirty seven, thirty seven given है thin wire of length L and uniform linear mass density rho is bent. ये बेटा यूनिफॉर्म मास डेंसिटी रो दे रखी है एम अपॉन में एल, ठीक है, तो एम की बात करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, रो एल के बराबर हो जाएगा। चलिए ये तो ठीक है। आगे बोल रहा है इसको आपने लूप बना दिया, तो लूप बना दिया तो हम बोल सकते हैं एल किसके इक्वल हो जाएगा, टू पाई are के इक्वल हो जाएगा। तो आर जहां भी दिखेगा हम वहां पे लिख सकते हैं एल अपॉन में टू पाई, टू पाई की टर्म में लिख दिया हमने। अब बात करें moment of inertia of loop about X, इसके अराउंड हमें बताना है, तो इसके अराउंड तो कितना होता है, लूप की बात करें तो ये तो हो गया अपने पास में M R square by two plus ये डिस्टेंस कितनी होगी आर, तो टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना हो जाएगा, I is equal I C M plus M D square M R square, तो ये हो गया M R square by two plus M R square, तो सोल्व करने पर कितना आ गया three by two M R square आ गया। I hope ये बात तो आप समझ गए होंगे बेटा, three by two M R square. अब यहाँ पे क्या करना है, एम की वैल्यू रखनी है और आर की वैल्यू रखनी है, तो देखते ही हमें पता चल रहा है यहाँ पे थ्री बाई टू आ रहा है, तो ऑप्शन अपने को दिख रहा है कौन सा, फोर्थ, फोर्थ टाइप ऑप्शन अपने को थोड़ा सही होता हुआ लग रहा है। वैल्यू रख के देख लेते हैं क्या यही वैल्यू आती है क्या, देखिए ध्यान से, ये हो गया थ्री बाई टू, एम की जगह रख दिया रो एल इंटू आर की जगह रख दिया बेटा एल अपॉन में टू पाई का होल स्क्वायर। जब इसको सोल्व करते तो ये आ गया अपने पास में three rho L cube upon में कितना आ गया एट पाई स्क्वायर। तो ऑप्शन नंबर अगर बात करें तो ऑप्शन नंबर कौन सा होगा अपने पास में, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा। I hope ये बात आप अच्छे से समझ गए होंगे। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर 38। देखिए ध्यान से क्वेश्चन नंबर 38 क्या कह रहा है, a rod A B of mass M and length L is hinge at one end A. इसको बेटा कोई ए एंड से हिंज कर रखा है, यहाँ पे फिक्स कर रखा है आपने, ठीक है। अब बोल रहा है the rod is kept in horizontal position, इसको हॉरिजॉन्टल ऐसे मान लीजिए, इसको यहाँ से पकड़ रखा और हॉरिजॉन्टल पोजीशन में रख रखा है। चलिए आगे बात कर रहे हैं बेटा, अब इसको एक मासलेस स्ट्रिंग यहाँ से स्ट्रिंग से आपने बाँध रखा है। When the string is cut, जब इस स्प्रिंग को कट कर दिया जाता है तो क्या होगा, देखो ध्यान से, अगर आप यहाँ पे देखो ध्यान से तो इसको जब कट किया जाएगा तो ये ऐसे जाएगी, पहले ये हॉरिजॉन्टल ऐसे थी, अब जैसे ही कट किया तो ये ऐसे होगी। तो यही पोजीशन हमें समझनी है कि इसकी वजह से इसमें जो एंगुलर एक्सेलरेशन है वो कितना आएगा। तो अगर इसके अपन मास की बात करें तो इसके ग्रेविटी की वजह से वेट कितना हो गया, mg हो गया। mg से परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी होगी बेटा अपने पास में, एल बाई टू होगी। चलिए ये बात तो हमें समझ में आ गई। जैसे ही कट करेंगे इसकी पोजीशन ऐसे हो जाएगी, ये कोई इस पोजीशन में आ जाएगा, अब इसकी नई पोजीशन ये हो जाएगी, तो ये इसका यहाँ पे सेंटर ऑफ मास शिफ्ट हो गया। चलो ठीक है, अब देखते हैं एक बार, यदि रस्सी को काट दे तो छड़ का प्रारंभिक कोण या त्वरण क्या होगा, इसका इनिशियल अपने को एंगुलर मोमेंटम बताना है। तो इस वजह से क्या होगा, इसकी इक्वेशन अगर अपन देखें तो mg है और ये कितना इसके लिए एल बाई टू है। तो यहाँ पे टॉर्क की बात करें तो टॉर्क इज इक्वल किसके हो जाएगा, आई अल्फा, और ये किसके बराबर हो जाएगा, फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो फोर्स तो कितना लग रहा है बेटा यहाँ पे देखें तो mg, और परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी होगी, एल है, तो इसकी डिस्टेंस होगी अपने पास में एल बाई टू और एल बाई टू। चेक कर लीजिए बेटा, अब तो सिंपल सा क्वेश्चन है, इक्वेशन लगानी है और चेक कर लीजिए कितना आंसर आता है यहाँ पे। तो अपने पास में m g into L by two, ये तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस आ गई। टो इज इक्वल होता है आई अल्फा, तो अगर रोड के सेंटर के यहाँ से एक पॉइंट से अगर हिंज है तो इसका मोमेंट ऑफ अपने पास में मोमेंट ऑफ इनर्शिया हो गया M L square by three into ये कितना आ गया अपने पास में अल्फा, एल से एल कैंसिल आउट हो गया, सोल्व करते तो अल्फा की वैल्यू आ गई बेटा टू जी अपॉन में थ्री, और ये वैल्यू कितनी होगी एल, टू जी अपॉन में थ्री है। अगर ये ऑप्शन देखें तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट लग रहा है अपने को, टू अपॉन में थ्री जी अपॉन में एल, ऑप्शन नंबर अपने को थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा। 38 में अगर बात करें तो ऑप्शन कौन सा अपने पास में, थर्टी एट में बात करें, सॉरी यहाँ पे हमें वैल्यू फाइंड करनी थी, एक मिनट बेटा, थ्री नहीं बेटा, इसका ऑप्शन अब अपने पास में कौन सा होगा, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा। एक मिनट ध्यान से देखिए, यहाँ पे हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, सो, यहाँ पे अल्फा की वैल्यू निकालनी थी, तो ये वैल्यू इधर आके कितनी होगी थ्री और ये कितना हो गया टू। सॉरी इसका आंसर अपने पास में होगा फोर्थ ऑप्शन करेक्ट होगा, थ्री अपॉन में टू जी एल। तो आप I hope ये बात आप आसानी से समझ होंगे, ये लिखने में थोड़ी मिस्टेक होगी, तो ऑप्शन होगा इसका फोर्थ करेक्ट, थ्री नहीं होगा, फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं बेटा, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। चलिए बेटा अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन की। थर्टी नाइन हमें क्वेश्चन दे रखा है, a disc of mass M and radius R is rolling with angular speed omega on a horizontal plane. ये कोई हॉरिजॉन्टल प्लेन पे ये डिस्क है, ये रोल कर रही है बेटा। तो आपको बताना था magnitude of angular momentum of the disc about the origin O. ये कोई ओरिजिन है, ओरिजिन ओ के अबाउट हमें इसका एंगुलर मोमेंटम बताना है। चलिए ठीक है बेटा, ध्यान से देखिए, ये इसकी रेडियस कितनी होगी, आर होगी। अब ये, ये क्या कर रहा है बेटा, यहाँ पे पहले एक सिंपल सी बात ये दे रखी है कि ये rolling with angular velocity omega, omega से कर रहा है। तो यहाँ पे इसके पास में दोनों टाइप के एंगुलर एक्सेलरेशन होंगे। कौन कौन से होंगे, अगर बात करें यहाँ पर एंगुलर सॉरी मोमेंटम की बात करें तो एक तो इसके रोटेशन की वजह से होगा और एक इसकी वेलोसिटी की वजह से होगा। तो वेलोसिटी की वजह से अगर अपन कैलकुलेट करें तो ये हो जाएगा अपने पास में, यहाँ पे अपन बात करें एंगुलर मोमेंटम की तो एल आ गया, एक तो ट्रांसलेशन मोशन की वजह से, ये तो हो गया अपने पास में एम वी आर, आर इसकी रेडियस है तो कैपिटल आर, प्लस दूसरा हो जाएगा इसके रोटेशन की वजह से, वो हो गया अपने पास में आई ओमेगा। अब बात कर रहे हैं बेटा डिस्क की, डिस्क ऑफ मास एम, तो डिस्क के लिए कितना हो जाएगा, ये तो हो गया अपने पास में M V R plus disc का कितना हो गया M R square by two, और ये कितना हो गया साथ में ओमेगा। तो यहाँ पे अगर अपन चेक करें वी की या वैल्यू रख दें, वी यहाँ पे कैलकुलेट करें तो ओमेगा इज इक्वल कितना हो जाएगा, वी अपॉन में आर आ जाएगा। तो ये वैल्यू रख के देखिए बेटा कितना आ गया, तो ये आ गया अपने पास में एम वी कैपिटल आर रख दीजिए क्योंकि रेडियस इसकी आर थी, प्लस ये हो गया अपने पास में M R square by two into omega की वैल्यू कितनी है, वी अपॉन में आर। चेक कर लीजिए बेटा, ये एम वी आर है और ये M V R by two है, तो टोटल कितना आ गया three by two M V R के, three by two M V R के। ये तो बेटा एम वी आर की टर्म में है, बट हमें ओमेगा की टर्म में बताना है, तो वी की जगह आर ओमेगा रख दीजिए, तो आर ओमेगा रखते ही आंसर आ जाएगा three by two M R square omega के। तो वी की जगह मैंने रखा आर ओमेगा, तो आंसर आ गया three by two M R square omega के। तो ऑप्शन अपने को कौन सा दिख रहा है, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। थर्टी नाइन में अगर अपन बात करें तो अपने पास में ऑप्शन होगा थर्ड, अपने पास में थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा, यही अपना है three by two M R square omega. I hope एक सिंपल सा क्वेश्चन था, एक अपने पास में डिस्क थी जो रोटेट भी हो रही थी और ट्रांसलेशन भी शो कर रही थी, तो दोनों टाइप के एंगुलर मोमेंटम हमें यहाँ पे यूज करने थे और कैलकुलेट करके बताना था इसका आंसर क्या होगा। चलिए बेटा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर फोर्टी। क्वेश्चन नंबर जो फोर्टी हमें गिवन है, ये गिवन है एक टी शेप का कोई ऑब्जेक्ट है, इसकी लेंथ एल और इसकी लेंथ टू एल है, ये दोनों कोई सी स्मूथ फ्लोर पे लाइंग स्मूथ है ना, dimension in the figure is lying on a smooth floor, the force is applied on the point P, P point पे फोर्स लगाया जाता है एबी के पैरेलल, सच that object है ओनली। यहाँ पे हमें सिर्फ ये बात कही गई है बेटा, इसके पास सिर्फ ट्रांसलेशन मोशन है, यहाँ पे रोटेट नहीं हो रहा है, सिर्फ ट्रांसलेशन मोशन है, मतलब टॉर्क की बात कर रहा है, तो टॉर्क कितना हो गया इसका, रोटेशन नहीं है तो टॉर्क हो गया जीरो, टॉर्क जीरो हो गया तो एंगुलर मोमेंटम क्या होगा, कांस्टेंट होगा या कंजर्व होगा, एंगुलर मोमेंटम यहाँ पे कंजर्व होगा। इस केस में अगर टॉर्क जीरो है तो हम कह सकते हैं ये जो फोर्स लग रहा है ये कहां पे लग रहा है, इस रॉड के सेंटर ऑफ मास पे लग रहा है। ये क्या होगा, इस सेकेंड रॉड का सेंटर ऑफ मास होगा। तो अगर अपन इसकी पोजीशन की बात करें तो यहाँ पे मैंने मान लिया ओरिजिन, तो ये हो गया जीरो कोमा जीरो, इसका मास हो गया एम और लेंथ हो गई एल, इसकी लेंथ टू एल है तो इसका मास भी डबल हो गया, ये हो गया टू एम और टू एल, तो यहाँ पे ये कितना हो गया अपने पास में एल और ये हो गया एल, यानी ये फोर्स कहाँ पे लग रहा है, सेंटर, इस रोड के सेंटर ऑफ मास पे लग रहा है। अगर इस केस में हमें find the location of P, P की लोकेशन फाइंड करनी है तो देखिए बेटा यहाँ पे कोई ये अपने पास में हम चेक कर लेंगे, ये कोई पॉइंट पी होगा, ये तो इसका सेंटर ऑफ मास था, ये कोई पॉइंट पी है जो हमें कैलकुलेट करना है। देखिए ध्यान से यहाँ पे वैल्यू रखिए बेटा, मोमेंट अगर बात करें अपन सेंटर ऑफ मास की तो यहाँ पे सेंटर ऑफ मास की पोजीशन मैंने लिख दिया वाई सी एम, तो ये कितना आ जाएगा M one Y one plus M two Y two upon में कितना हो जाएगा M one plus M two हो जाएगा। वैल्यू पुट कर दीजिए बेटा, पहले के लिए हमने ओरिजिन पे मान लिया जीरो, दूसरे के लिए कितना हो गया टू एम इंटू ये लेंथ कितनी होगी एल, अपॉन में ये कितना हो गया एम प्लस टू एम। जब इसको सोल्व करते तो ये वैल्यू कितनी आ गई टू एम से हो गया तो ये आ गया टू अपॉन में थ्री एल के, कितना आ गया टू अपॉन में थ्री एल। बट हमें यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा है, क्वेश्चन पूछा है पॉइंट सी से कितना होगा, इस पॉइंट सी से, तो ये पूरी कितनी है टू एल है, हमारा ये आया सेंटर ऑफ मास इस पोजीशन से, ये आ गई अपने पास में two L by three, but हमें तो ये पता नहीं इससे कितनी होगी, तो इसको माइनस कर देंगे तो ये आ जाएगा अपने पास में two L minus two L by three, solve करते हैं तो सिक्स में से गया, यह आंसर आ गया अपने पास में फोर एल अपॉन में थ्री। I hope ये बात आपको समझ में आ गई होगी। तो अगर इसके ऑप्शन की बात करें तो कौन सा होगा, थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा। I hope इस बात को आप आसानी से समझ गए होंगे। चलिए बेटा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। हमारे पास में जो नेक्स्ट क्वेश्चन गिवन है 41, a force F act tangentially at highest point of a solid sphere of mass M। यहां पे कोई हमारे पास में कोई सॉलिड स्फीयर रखा गया है जिसका मास एम है, इसके हाईएस्ट पॉइंट पे फोर्स कितना लग रहा है, एफ लग रहा है, ठीक है। Is kept on a rough horizontal plane, इसको रफ, ये अपने पास में ये रफ प्लेन है बेटा, तो इसका मतलब फ्रिक्शन भी लगेगा और रोलिंग फ्रिक्शन है तो इसकी डायरेक्शन किधर होगी, अगर ये रोल होगा तो रोलिंग फ्रिक्शन किधर होगा, अपवर्ड डायरेक्शन में होगा इसकी रोलिंग, अगर ये इस तरीके से अगर ये रोटेट कर रहा है। चलिए ठीक है बेटा आगे बात करें।
If the sphere rolls without slipping, slipping नहीं हो रही, find the acceleration of centre of sphere. Centre of sphere अगर मान लीजिए इसका एक्सीलरेशन हमें बताना कितना होगा, तो पहली कंडीशन एक इक्वेशन दिख रही होगी अपने को, फोर्स बैलेंस करते हैं, F प्लस F बराबर कितना हो गया एम ए। ये हमारे पास में कौन सी इक्वेशन है, फर्स्ट इक्वेशन गिवन है। चलिए बेटा बात करते हैं नेक्स्ट। अब अगर बात करें इसके टॉर्क की, क्योंकि ये घूम रहा है तो ये फोर्स इधर लग रहा है और ये फोर्स इधर लग रहा है, मतलब दोनों की डायरेक्शन किधर होगी, अपोजिट होगी। ये इसकी डायरेक्शन इधर है और इसकी डायरेक्शन इधर है, तो दोनों अपोजिट डायरेक्शन में, तो इनके लिए टॉर्क की बात होगी, टॉर्क हो जाएगा अपने पास में फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो टॉर्क की बात करें तो ये कितना हो जाएगा, ये किसके इक्वल होता है अपने पास में, अपने पास में ये हो जाएगा अपने पास में आई अल्फा के इक्वल हो जाएगा। तो ये हो जाएगा अपने पास में एफ आर माइनस, इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस आर होगी और फ्रिक्शन की वजह से भी परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी होगी, आर होगी, बट दोनों अपोजिट डायरेक्शन में, इसलिए मैंने माइनस ले लिया बेटा। इज इक्वल आई कितना हो गया, ये किसकी बात कर रहे हैं बेटा, एक ही सॉलिड स्फीयर की, तो सॉलिड स्फीयर का कितना हो गया two by five M R square into alpha की जगह आ गया ए अपॉन में आर. आई होप अब तो ये क्वेश्चन बेटा दो इक्वेशन आपको सामने दिख रही होंगी, इन दोनों इक्वेशंस को सोल्व करके आसानी से हम बता सकते हैं आंसर क्या आएगा। इसको थोड़ा सोल्व किया तो ये इक्वेशन आ गई F minus F is equal two upon में फाइव एम ए के आ गया। ये वैल्यू बेटा ये एफ प्लस एफ है और ये एफ है, दोनों को अगर अपन यहाँ पे सोल्व कर लेते हैं तो अपना आंसर यहाँ पे आसानी से आ जाएगा। चेक कर लीजिए, यहाँ पे एफ से एफ कैंसिल आउट हो गया तो ये आ गया two F is equal five और ये हो गया अपने पास में सेवन अपॉन में फाइव एम ए के आ गया। तो ए को सोल्व करेंगे तो कितना आ गया टेन अपॉन में एफ सेवन एम के। तो ऑप्शन अपने पास में कौन सा करेक्ट होगा, सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। I hope ये बात आपको समझ में आ गई होगी। चलिए बेटा बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर 42, 42 है, a solid cylinder is release from rest from the top of incline of inclination theta, the length L. If the cylinder rolls without slipping, बिना स्लिपिंग के रोल कर रहा है, what will be its speed when it reach the bottom. ये कोई इंक्लिनेशन एंगल है अपने पास में, थीटा इंक्लाइन प्लेन दे रखा है और कोई सिलेंडर है जो इस पे क्या कर रहा है बेटा, बिना स्लिपिंग के रोल कर रहा है। बिना स्लिपिंग के रोल कर रहा है मतलब इसमें रोटेशन प्लस ट्रांसलेशन दोनों एनर्जी है। चलिए चेक करते हैं इसमें। अब इसकी लेंथ एल दे रखी है तो ये कितनी हो जाएगी अपने पास में, L sine theta. I hope ये बात तो समझ में आ गई होगी आपको, क्योंकि परपेंडिकुलर और अपने हाइपोटेनियस की बात करें तो साइन थीटा आता है, तो ये हो गया अपने पास में एल साइन थीटा। चलिए बेटा देखते हैं, अगर इसकी काइनेटिक एनर्जी की बात करें विदाउट स्लिपिंग है तो इसकी एनर्जी हो जाएगी अपने पास में half M V square plus rotation की वजह से आ जाएगा हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। ये किसकी बात कर रहे हैं बेटा, सॉलिड सिलेंडर की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे जब सोल्व करते हैं तो ये आ गया अपने पास में हाफ M V square plus ये आ गया हाफ, आई की जगह कितना आ गया M R square by two, और ओमेगा की जगह कितना आ गया we upon में आर का होल स्क्वायर। चेक कर लीजिए, इसको जब सोल्व करते तो ये आ गया अपने पास में half M V square plus ये कितना हो गया one by four M V square. तो ये टोटल एनर्जी अगर आपने बात करी इसकी एनर्जी की, तो ये एनर्जी कितनी आ गई अपने पास में, काइनेटिक एनर्जी की बात करी तो ये आ गई अपने पास में one by two plus one by four, तो ये हो गई अपने पास में three by four M V square. I hope ये बात तो आपको बेटा अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब यही एनर्जी किसके रूप में, इसकी पोटेंशियल एनर्जी के रूप में, तो यहाँ पे एनर्जी कंजर्वेशन लगा दें, काइनेटिक एनर्जी किसके इक्वल होगा, पोटेंशियल एनर्जी के, तो ये हो जाएगा अपने पास में three by four M V square, और पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी M G L sine theta. Solve कर लीजिए बेटा, तो वी की वैल्यू कितनी आ गई अपने पास में, रूट यहाँ पे कितना हो गया फोर, यहाँ पे वैल्यू रख दीजिए तो ये हो गया अपने पास में थ्री बाई फोर अपने पास कैलकुलेट करना है, तो ये वैल्यू देख लीजिए कितनी है, ये हो गया अपने पास में फोर अपॉन में थ्री, ये आ गया जी एल साइन थीटा। तो अगर इसके ऑप्शंस की बात करें तो इसमें ऑप्शन कौन सा अपने पास फोर अपॉन में three G L sine theta. Forty two के बात करें तो फोर्टी टू में अगर अपन बात करते हैं बेटा यहाँ पे, तो फोर्टी टू में ऑप्शन अपना फर्स्ट करेक्ट होगा, फर्स्ट ऑप्शन अपना सही है। I hope ये सिंपल, और बेटा ये याद भी रखना आपको, सिंपल ये चीज अपने को नॉर्मल ध्यान भी रखनी है कि कैसे एनर्जी कंजर्वेशन अपने यहाँ पे अप्लाई करेंगे। I hope एक सिंपल क्वेश्चन था जिसको हमने सोल्व किया। अभी बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर बेटा forty three, question number forty three given है बेटा, a circular disc A of radius R is made from a iron plate of thickness T, T से बनाई गई है और दूसरी प्लेट है जिसकी रेडियस फोर are है बट उसकी थिकनेस टी बाई फोर है, तो रिलेशन बताना कौन होगा। तो सिंपल सी बात है बेटा, ए सर्कुलर डिस्क की बात करें तो इसका हो जाएगा M R square by two हो जाएगा। एम की बात करें तो एम हो जाएगा रो इंटू we हो जाएगा, ये हो जाएगा अपने पास में आर स्क्वायर बाई टू हो जाएगा। डेंसिटी तो ठीक है बात कर ली, डेंसिटी की थिकनेस की बात कर रहे हैं तो थिकनेस की बात करेंगे तो ये हो जाएगा बेटा एरिया, तो एरिया हो जाएगा पाई आर स्क्वायर। थिकनेस की बात करें तो ये हो गया टी इंटू ये रेडियस आ गई इसकी आर स्क्वायर बाई टू के। सीधी बात है बेटा, ध्यान से देखिए, इसकी रेडियस है फोर are और थिकनेस है इसकी हाफ, इसकी रेडियस है फोर are और इसकी थिकनेस हाफ, तो मतलब रेडियस तो बहुत ज्यादा है ना इसकी। अगर इसकी रेडियस ज्यादा है, थिकनेस अगर कम भी है तो कोई बात नहीं, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमारे पास में क्या होगा ज्यादा, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी स्क्वायर आ रहा है। तो अगर फोर are का स्क्वायर करेंगे, अगर अपन इसको रेशियो को देखें, I A upon I B की बात करें अपन, I A upon I B की यहाँ पे बात करें तो इसकी रेडियस कितनी है फोर are है और इसकी रेडियस कितनी है आर, तो ये आ जाएगा अपने पास में आर वन अपॉन में are to की पावर फोर इंटू थिकनेस की बात करें तो ये आ जाएगा अपने पास में टी वन अपॉन में टी टू। तो चेक कर लीजिए बेटा, रेडियस बहुत ज्यादा है तो जिसकी रेडियस ज्यादा होगी उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी क्या होगा ज्यादा होगा। तो यहां से हमें पता चल रहा है ऑप्शन थर्ड। 43 की बात करें तो 43 में अपने पास में कौन सा होगा, 43 में थर्ड ऑप्शन अपना करेक्ट होगा। सिंपल एम की जगह हमें वैल्यू रखनी है, कैलकुलेट कर लेना है। I hope आप ये समझ गए होंगे अच्छे से, क्योंकि इसमें डिस्क है, डिस्क का एरिया हो गया पाई आर स्क्वायर इंटू इसकी थिकनेस। एक सिंपल सा क्वेश्चन था जो हमने सोल्व किया बेटा। बात करते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन देखिए ध्यान से, क्वेश्चन नंबर 44, 43 आपको समझ में आ गया होगा बेटा। अब बात करते हैं question number 44। If the position vector of force इतना एंड are इतना, then torque about origin. ये तो एकदम सिंपल क्वेश्चन है बेटा, हमें पता होता है टॉर्क कितना होता है। टॉर्क इज इक्वल होता है हमारे पास में आर क्रॉस एफ। टॉर्क कितना होता है आर क्रॉस एफ। अब आप यहाँ पे आर और एफ तो इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। आई जे और के में यहाँ पे वैल्यू पुट कर दीजिए, तो आर हो गया अपने पास में थ्री माइनस फोर और ये हो गया अपने पास में फाइव, ये हो गया माइनस का टू, ये हो गया वन और ये कितना हो गया माइनस का थ्री। इसको सोल्व कर लीजिए, इसका आंसर आ जाएगा। तो अपन बात करें 44 में, तो क्वेश्चन नंबर 44 में बात करें तो इसका ऑप्शन कौन सा होगा, सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। आप आसानी से इसको सोल्व कर सकते हैं और वैल्यू बता सकते हैं कौन सी आएगी। चलिए बेटा बात करते हैं लास्ट क्वेश्चन अपना, क्वेश्चन नंबर 45। 45 है when a solid sphere rolls without slipping. एक सॉलिड स्फीयर है बेटा जो रोल कर रहा है बिना स्लिपिंग के। The ratio of its kinetic energy of translation to its kinetic energy. तो हमें इसमें बताना है the ratio of its kinetic energy of translation और टोटल काइनेटिक एनर्जी। तो ट्रांसलेशन काइनेटिक एनर्जी की बात करें तो सिर्फ अपने पास में वेलोसिटी की वजह से होती है, तो वो हो गई अपने पास में हाफ एम वी स्क्वायर। और टोटल काइनेटिक एनर्जी की बात करें तो वो अपने पास में होगी translation plus rotation, half M V square plus half I omega square, half M V square plus half I omega square. तो यहाँ पे अगर अपन बात करें, अगर इसमें टोटल की क्या है, सॉलिड स्फीयर है, तो रख दीजिए बेटा वैल्यू। ये आ गया half M V square plus ये कितना आ गया हाफ, आई की जगह स्क्वायर है तो ये आ गया two by five M R square, omega की जगह रख देंगे we upon में आर का स्क्वायर। सोल्व कर लीजिए तो ये आ गया अपने पास में one by two M V square plus ये वैल्यू कितनी आ गई बेटा, यहाँ पे जब इसको सोल्व करते हैं तो ये आ गया वन बाई टू तो इसमें है ही, तो साथ यहाँ पे कॉमन ले लीजिए वन बाई टू को, तो ये बच गया one plus two by five. तो ये आ गया अपने पास में टोटल की बात करें तो ये आ गया सेवन बाई फाइव। तो इसको टोटल आंसर करेंगे तो ऊपर तो है अपने पास में हाफ एम वी स्क्वायर और नीचे बात करें तो ये आ गई अपने पास में total half M V square और ये कितना आ जाएगा अपने पास में वैल्यू रखी तो ये आ गया सेवन अपॉन में फाइव। तो सोल्व कर लीजिए बेटा, ये आंसर आ गया अपने पास में फाइव अपॉन में सेवन। I hope ये बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। ये अपना हो गया फोर्थ। आज हमने बेटा इस माइनर का सॉल्यूशन देखा, माइनर फाइव का। I hope ये सॉल्यूशन आपको अच्छे से समझ में आया होगा। आपने, आप चेक कर लीजिए अपने क्वेश्चंस को, आपके कितने नंबर आए। Thank you.